पाराबोलिक गर्त, पाराबोलिक गर्त, डिश इंजन, प्रौद्योगिकी, सेंट्रल टावर रिसीवर, प्रौद्योगिकी निम्नलिखित में से किस नवकरणीय ऊर्जा उत्पादन प्रणाली, ठीक है, आ, प्रकार के उदाहरण है? बच्चे सौर ऊर्जा, याद रखिए सौर ऊर्जा में बहुत रिनोवेशन किया गया है वर्तमान में, और वर्तमान में सौर ऊर्जा की बात अगर करते हैं तो लगभग पांच परसेंट विद्युत ऊर्जा का उत्पादन, पांच परसेंट विद्युत ऊर्जा का उत्पादन सौर ऊर्जा से होता है। कितना परसेंट बच्चे? पांच परसेंट विद्युत ऊर्जा का उत्पादन सौर ऊर्जा से किया जाता है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, सौर ऊर्जा से किया जा रहा है। कितना परसेंट बच्चे? तो पांच परसेंट विद्युत ऊर्जा का उत्पादन सौर ऊर्जा से वर्तमान में भारत में किया जा रहा है। भारत जो है चौथे नंबर का देश है विश्व में सौर ऊर्जा उत्पादन में, और इसमें जैसा कि मैंने बताया आपको कि नया रिनोवेशन लाया जा रहा है जिसके तहत तरह तरह से, ठीक है, आपको सौर ऊर्जा के हार्नेसिंग पर बात हो रहा है। भारत सरकार इसकी ओर काफी, ठीक है, तीव्र गति से आ, क्या है, अपने आ, तकनीकों को बढ़ा रहा है और प्रयास ये कर रहा है कि अधिक से अधिक विद्युत ऊर्जा का उत्पादन सौर ऊर्जा से किया जाए, और जगह जगह सौर प्लांट भी लगाया जा रहा है। तो ये पाराबोलिक थ्रो, थ्रो मतलब क्या हुआ, ये देखिए पाराबोलिक मिरर है, तो पाराबोलिक मिरर क्या करेगा कि कहीं से भी सौर ऊर्जा आएगा तो उसको एक जगह पर केंद्रित कर देगा, फोकसित कर देगा बेटा, ठीक है, जिसकी वजह से ज्यादा से ज्यादा अमाउंट में, ठीक है, आपको आ, जो सोलर एनर्जी है उसका परिवर्तन विद्युत ऊर्जा में हो सकता है। तो ये ध्यान में रखनी चाहिए आपको सौर ऊर्जा। बच्चे अगर हम बात करें विंड एनर्जी से, तो विंड एनर्जी से लगभग नौ प्रतिशत विद्युत ऊर्जा का उत्पादन वर्तमान में किया जा रहा है। आजकल भूतापीय ऊर्जा पर भी ध्यान दिया रहा है, ज्वारीय ऊर्जा पर भी ध्यान दिया जा रहा है। तो ये सब ध्यान में आपको रखनी चाहिए। चलिए अच्छी बात है, आगे बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग बात कर रहे हैं बेटा। ये देखिए क्वेश्चन नंबर सीधे आ जाते हैं कहां पर, तो चौदह नंबर पर आते हैं, फोर्टीन नंबर पर आते हैं, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पर देखिए क्या कर रहे हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन पर। ये देखिए अच्छा क्वेश्चन है, आपको पता होगा निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर संचारी रोग है। बच्चे कोलेरा जो है होता है, कोलेरा, कोलेरा विब्रियो कोलेरी की वजह से होता है, और विब्रियो कोलेरी यानी जीवाणु जनित रोग है, और जनरली यह जल के संचरण से फैलता है। विब्रियो कोलेरी है बच्चे, कोलेरिये, कोलेरिये, ठीक है, ये देखिए कोलेरिये। और ट्यूबरकुलोसिस अभी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलिन से होता है, माइको ये भी जीवाणु जनित रोग है, जनरली जल से इसका संचरण होता है। और स्मॉल पॉक्स ये भी आपको संचरित रोग है बच्चे, ठीक है, ये किसके द्वारा होता है, तो आपको होता है आ, ये जो है वायरस से होता है रोग।
वेरिसिला, ठीक है, वायरस से होगा, वेरिसिला वायरस से होगा, तो वायरस जनित रोग है, जीवाणु जनित रोग है, तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलिन, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलिन से यह रोग होता है, तो ट्यूबरकुलिन से यह रोग होगा बच्चे। तो ध्यान में रखिएगा कि तपेदिक जो है ये भी जीवाणु जनित रोग है। मिर्गी, मिर्गी मतलब क्या हुआ? तो आपका दिमाग जो है, दिमाग, ठीक है, दिमाग से संबंधित रोग है, बार बार आपको दौरे पड़ना, ये मिर्गी रोग है, ये जनरली मानसिक रोग से संबंधित बचा है, ये संचारी रोग नहीं होता है। तो आंसर हो जाएगा चौदह का कौन सा, बी नंबर आपका आंसर होगा, ध्यान में रखिएगा। चौदह का क्या होगा, बी नंबर आपको आंसर होगा, ये याद रखनी चाहिए आपको। आगे बढ़ रहे क्वेश्चन सीधे आते हैं, इधर उधर है क्वेश्चन बच्चे, सीधे आते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन पर। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, हाल सोलह है या देखिए, पाचन के परिणाम स्वरूप प्रोटीन का अंतिम उत्पाद क्या है? तो प्रोटीन, ठीक है, पूर्ण रूप से पच करके क्या बनाएगा? तो एमिनो एसिड बनाएगा बच्चे। प्रोटीन, ठीक है, आपको पता है प्रोटीन जो है शरीर निर्माता होता है। क्या निर्माता होता है? शरीर निर्माता होता है, शरीर का निर्माण करता है। और ये भी ध्यान में रखना, शरीर निर्माता है और प्रोटीन जो है ये एमिनो एसिड का बना होता है, एमिनो एसिड का बना होता है, याद रखिएगा। जबकि मोनोसेक्राइड्स आपको पता है ग्लूकोज क्या है बच्चे, ग्लूकोज मोनोसेक्राइड्स है, यानी कार्बोहाइड्रेट टूट करके किसमें बनाता है? तो ग्लूकोज में बदलेगा। और फैटी एसिड वसीय अम्ल टूट करके, वसीय अम्ल देखिए वसा जो है, वसा देखिए वसा के, वसा के पाचन से, वसा के पाचन से क्या बनता है? तो बच्चे वसा के पाचन से आपको वसीय अम्ल प्राप्त होगा और वसीय अम्ल आपके शरीर में अवशोषित किए जाते हैं बच्चे, तो ध्यान में रखनी चाहिए इसको। तो the end product जो होगा वो कौन होगा? तो बच्चे एंड प्रोडक्ट जो होगा वो एमिनो एसिड होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? एमिनो एसिड। बच्चे ग्लिसरॉल जो है, ग्लिसरॉल याद रखिए, ग्लिसरॉल जो है ये ट्राहाइड्रिक अल्कोहल है, यानी C S two O H, फिर देखिए सी एच ओ एच और सी एस टू ओ एच होता है, ठीक है, सी एस टू ओ एच होता है, यानी ये ट्राहाइड्रिक अल्कोहल होता है, याद रखिएगा, ट्राहाइड्रिक अल्कोहल होता है, C S two O H, C H O H और सी एस टू ओ एच होता है, यानी ये ट्राहाइड्रिक अल्कोहल है। पाचन क्या होता है? तो जब शरीर के अंदर खाद्य पदार्थ प्रवेश करता है तो वह उस वो छोटे छोटे, ठीक है, छोटे छोटे कणों में, कणों में टूटता है वो एंजाइम की अभिक्रिया के द्वारा, और इसे ही पाचन कहा जाता है। और पाचन के परिणाम स्वरूप क्या होता है बच्चे? तो छोटे छोटे कण टूट करके टूट गए, अब उसका अवशोषण आपके शरीर के अंदर होता है, इसे ही पूर्ण रूप से पाचन कहा जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कारण निम्नलिखित में से किस नाम का जानवर तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को अंतरिक्ष में भेजा गया था बच्चे? तो सबसे पहले जो अंतरिक्ष में भेजा गया था वो लाइका था बच्चे। क्या था? लाइका। अब प्रथम अंतरिक्ष यान की बात करेगा, प्रथम ठीक है अंतरिक्ष यान की अगर बात करते हैं तो प्रथम अंतरिक्ष यान कौन है? तो आपको स्पुतनिक है बच्चे। कौन है? स्पुतनिक है, याद रखिए। प्रथम अंतरिक्ष यान जो अंतरिक्ष में भेजा गया था स्पुतनिक था। और प्रथम ठीक है व्यक्ति जो अंतरिक्ष में गए थे यूरी गैगरिन, याद रखना यूरी गैगरिन, यूरी गैगरिन प्रथम व्यक्ति थे जो अंतरिक्ष में गए थे, यूरी गैगरिन थे बच्चे। और यह भी ध्यान में रखना है आपको कि प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? तो वेलेंटीना तेरेस्कोवा, वेलेंटीना तो वेलेंटीना, वेलेंटीना, ठीक है, वेलेंटीना, ठीक है, तेरेस्कोवा था बच्चे, तेरेस्कोवा, ये प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री ते, थेर, तेरेस्कोवा, तेरेस्कोवा थी। और अगर हम बात करें कि प्रथम, ठीक है, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री की बात करें तो राकेश शर्मा, प्रथम भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री की बात करें तो कल्पना चावला, ये सब अंतरिक्ष में गई थी, तो ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है, चंद्रा एक्सरे वेधशाला निम्नलिखित में से किस अंतरिक्ष एजेंसी का एक फ्लैगशिप श्रेणी का दूरबीन है बच्चे? तो ये जो दूरबीन है बच्चे यह नासा का है। किसका है बच्चे? तो नासा का, नासा, नासा का ये, ठीक है, फ्लैगशिप प्रोग्राम है बच्चे, ये ध्यान में रखिएगा। किसका है बच्चे? तो नासा का, याद रखना है। किसका है? तो नासा का है, नासा का यह फ्लैगशिप प्रोग्राम है बच्चे, नासा का है। नासा किसका है? आपको यूएसए का अंतरिक्ष एजेंसी है। रोस्कोमोस किसका है? तो रसिया का अंतरिक्ष एजेंसी है बच्चे, रसिया का, रसिया का अंतरिक्ष एजेंसी का नाम क्या है? रोस्कोमोस है। इसरो क्या है? तो भारत का अंतरिक्ष, भारत का अंतरिक्ष, ठीक है, एजेंसी है बच्चे, भारत का अंतरिक्ष एजेंसी है, ध्यान में रखिएगा इन सब चीजों को, बार बार आपसे क्वेश्चन पूछेगा। चंद्रा एक्सरे वेधशाला एक प्रकार का फ्लैगशिप प्रोग्राम है जो यूएसए के द्वारा, यूएसए के नासा के द्वारा स्टार्ट किया गया है, तो ये ध्यान में रखनी है आपको। आगे बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कहां पर है बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन सीधे आते हैं, हम्म सीधे आते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इक्कीस का इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो इक्कीस नंबर है safeguarding the global commons report प्रकाशित करता है। तो कौन करता है safeguarding the global commons report का प्रकाशन जो है बच्चे ध्यान में रखना है कि यह करेगा कौन? वैश्विक पर्यावरण संगठन करता है, वैश्विक पर्यावरण, ठीक है, आपको सुविधा आ, करता है बच्चे, ये याद रखना है आपको, ठीक है। Safeguarding the global commons report ये पब्लिश करता है, किसके द्वारा पब्लिश होता है? तो वैश्विक पर्यावरण सुविधा के द्वारा, ठीक है, ये आपको क्या होता है, आ, आपका प्रकाशन किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, चलिए लाइनक्स उदाहरण है, अच्छा क्वेश्चन है। लाइनक्स जो है ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है बच्चे, यूनिक्स और लाइनक्स, ध्यान दीजिएगा, यूनिक्स और लाइनक्स जो है देखो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, open source operating system, open source operating system है, सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ध्यान में रखिएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम होता है कौन? तो लिनक्स और यूनिक्स बच्चे, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। प्रोग्रामिंग भाषा की बात करें तो जावा, ठीक है, जावा, सी, ठीक है, सी प्लस प्लस, ये सब जो होता है आपको प्रोग्रामिंग भाषा होता है बच्चे। असेंबली भाषा की बात करें तो असेंबली भाषा जो है शुरुआत में जो भाषा का निर्माण किया था मशीन लैंग्वेज, उसके बाद जो है आपको क्या हुआ तो तरह तरह की भाषाओं का निर्माण किया गया और आजकल हम यूज करते हैं हाई लेवल लैंग्वेज का प्रयोग करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग बात करेंगे, बहुत आगे है, अब इधर क्वेश्चन आपका नहीं है, सीधे आगे चलते हैं हम लोग।
हम्म क्वेश्चन तीस नंबर पर आते हैं बच्चे, तीस नंबर पर, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन भी, ठीक है, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन भी आपको देखिए, सत्ताईस हो गया, अट्ठाईस। यहाँ देखिए प्रथम भारी पानी संयंत्र कहाँ लगाया गया था? तो आपको उन्नीस सौ इकसठ में प्रथम भारी आ, पानी संयंत्र डी टू, इसको बोलते हैं ड्यूटेरियम ऑक्साइड। और भारी पानी का उपयोग बच्चे किसमें करते हैं? मंदक और शीतलक में करते हैं। यानी नाभिकीय रिएक्टर में मंदक और शीतलक में किसका प्रयोग करेंगे? तो मंदक और शीतलक में आपको भारी जल का उपयोग करते हैं। और ठीक है, इसका उत्पादन कहाँ किया गया, पहली बार किया गया था? तो नांगल में किया गया था। वर्तमान में ठीक है विश्व में सबसे अधिक भारी जल का उत्पादन भारत करता है और भारत ठीक है आपको अधिकतम भारी जल का निर्यात आपको कहाँ करेगा? तो वह जापान को करता है। किसको करेगा? जापान को करता है। तो ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, ठीक है, जॉर्ज साइमन ओम, जिस जिनके सम्मान में हमारे पास ठीक है प्रसिद्ध ओम का नियम है बच्चे। ओम का नियम क्या कहता है? तो ओम का नियम कहता है कि देखिए किसी चालक तार के दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर उससे प्रवाहित धारा का समानुपाती होता है। और यहां से ले लीजिए V बराबर क्या, आर आई ले लीजिए, जहां आर क्या है बच्चे, तो आर प्रतिरोध है। और आर का ठीक है मान क्या होता है? तो आर का मान हो जाएगा आर बराबर V बटे आई हो जाएगा। V मतलब वोल्ट, वोल्ट पर एम्पियर हो जाएगा, वोल्ट पर एम्पियर हो जाएगा। तो ये ध्यान में रखिए, वोल्ट पर एम्पियर को हम क्या कहते हैं? तो बच्चे ओम कहते हैं। क्या कहते हैं? ओम कहते हैं। तो आर बराबर V बटे आई यानी ओम हो गया। क्या हो गया? ओम हो गया। तो ये ध्यान में रखनी चाहिए आप लोगों को, ठीक है। जॉर्ज सिमन ओम, ध्यान दीजिए बच्चे, जॉर्ज सिमन ओम जनरली कहाँ के वैज्ञानिक थे? तो ये वैज्ञानिक थे, आपको ध्यान में रखना है कि ये वैज्ञानिक थे आपको जर्मनी के। कहाँ के वैज्ञानिक थे? जर्मनी के वैज्ञानिक थे। आपको मैडम क्यूरी जो है, मैडम क्यूरी, मैडम क्यूरी बराबर पूछता है, मैडम क्यूरी कहाँ के वैज्ञानिक? तो पोलैंड की वैज्ञानिक थी। और अगर बात करें, ठीक है, मेंडलीफ की बात करें तो मेंडलीफ जो है आपको, मेंडलीफ जो है वो कहाँ के वैज्ञानिक थे? तो रूस के वैज्ञानिक थे बच्चे। तो ये ध्यान में रखिएगा, मेंडलीफ ने आपको आवर्त सारणी दिया था और आवर्त सारणी का नियम, ठीक है, परमाणु भार पर आधारित है, याद रखिएगा। आधुनिक आवर्त सारणी मोस्ले ने दिया था और ठीक है मोस्ले का नियम जो है वो परमाणु संख्या पर आधारित है, लेकिन मेंडलीफ जो है, मेंडलीफ रूस के रहने वाले थे और इन्होंने ठीक है आपको क्या दिया था बच्चे, तो परमाणु द्रव्यमान पर इनका परमाणु जो आवर्त सारणी है ये आधारित था। नेक्स्ट देखिए, निषेचन के बाद फल का विकास, ठीक है, निषेचन के बाद फल के विकास को क्या कहा जाता है बच्चे? तो निषेचन के बाद आपको पता है कि निषेचन के बाद फल का विकास होता है। निषेचन के बाद किसका विकास होगा? तो फल का विकास होगा। और इसके ठीक है आपको बिना निषेचन के अगर फल का विकास होता है हार्मोन के प्रभाव के द्वारा तो उसको पार्थेनोकार्पी कहते हैं, पार्थेनोकार्पी कहते हैं। याद रखिए बच्चे, पार्थेनोकार्पी कहते हैं। यानी आपको पता है जिब्रेलिन्स एक हार्मोन्स होता है, जिब्रेलिन्स, जिब्रेलिन्स हार्मोन होता है, प्लांट हार्मोन है, फाइटो हार्मोन है, जिसका अधिकतम छिड़काव द्वारा हम क्या करते हैं, फाइटो हार्मोन है जिसका अधिकतम छिड़काव द्वारा हम क्या करते हैं, तो बच्चे ठीक हम इसमें क्या करेंगे, तो बिना ठीक है, बिना निषेचन के फल का उत्पादन कर देंगे, और इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, तो पार्थेनोकार्पी कहा जाता है। अब देखिए हाइब्रिडोजेनेसिस क्या होता है, तो हाइब्रिड के निर्माण की प्रक्रिया को हाइब्रिडोजेनेसिस कहा जाता है। गैमेटोगेमी क्या कहता है, तो गैमेट्स जो होता है मेल गैमेट्स जब फीमेल गैमेट्स के साथ मिलकर के, ठीक है, आपको जीवों का निर्माण करेगा तो इसको गैमेटोगेमी कहा जाता है। तो ये याद रखनी चाहिए आपको। आगे बढ़ते हैं, सौरमंडल कि मैं ग्रहों के क्रम में मंगल और शनि के बीच, मैं बच्चे बता रहा हूं, ये देखिए सूर्य है आपका, क्या है, सूर्य है, और सूर्य के बाद क्या होगा, तो सबसे पहले बुध होगा, बुध, ठीक है, उसके बाद ठीक है बु, मैं लिख रहा हूं बु, सु, प्री, मंग, ठीक है, बृस और अब होता बच्चे, बृस और अब होता है अब, ठीक है। ये देखिए बुध सबसे निकट ग्रह हो गया, शुक्र जो है सबसे, ठीक है, शुक्र जो है सबसे गर्म ग्रह हो गया, ठीक है, शुक्र जो है भोर का तारा शाम का तारा भी कहलाता है। पृथ्वी, ठीक है, आपको नीला ग्रह कहलाता है, पृथ्वी पर ही जीवन केवल है। मंगल को लाल ग्रह कहते हैं। सबसे बड़ा ग्रह कौन हो गया, बृहस्पति। सबसे कम घनत्व किसका हो गया, शनि का हो गया। आप क्वेश्चन में देखिए मंगल और शनि के बीच, मंगल और शनि के बीच कौन होगा, तो बृहस्पति होगा। मंगल और शनि के बीच क्या होगा, तो बृहस्पति होगा। तो सी नंबर आपका आंसर होगा। मंगल और शनि के बीच कौन पाया जाता है, तो बच्चे बृहस्पति होता है। तो ध्यान में रखिएगा इसको। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। यहां देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है डैश को अपेक्षाकृत कम ऊष्मा वाली सामग्री के कारण कोयले के निम्नतम श्रेणी में, ठीक है, निम्नतम श्रेणी के भूरे वाले कोयले के रूप में जाना जाता है। देखिए बिटुमिनस को हम मुलायम कोयला कहते हैं, बिटुमिनस को मुलायम कोयला कहते हैं, पिट को हम जीवाश्म कोयला कहते हैं, ठीक है, और ठीक उत्तम कोयला कहते हैं किसको बच्चे, जीवाश्म कोयला कहेंगे, ठीक है, मुलायम कोयला कहते हैं बच्चे, ठीक है, किसको, बिटुमिन को, बिटुमिनस को मुलायम कोयला कहा जाता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मुलायम कोयला कहते हैं। एंथ्रासाइट को हम क्या कहते हैं बच्चे, सबसे अच्छा कोयला कहा जाता है, सबसे अच्छा कोयला कहा जाता है, ध्यान में रखिएगा, सबसे अच्छा कोयला किसको कहेंगे, तो एंथ्रासाइट को कहा जाता है। जबकि लिग्नाइट जो है ये भूरा कोयला कहलाता है, भूरा कोयला, ब्राउन कोल कहते हैं, भूरा कोयला कहते हैं, तो ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। लिग्नाइट को हम क्या कहेंगे, भूरा कोयला कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए नंबर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, डीआरडीओ द्वारा हाल ही में किस आर्टिलरी मिसाइल सिस्टम का ओडिशा के चांदीपुर रेंज से सफल परीक्षण किया गया? बड़ा इंपॉर्टेंट है बच्चे, हाल ही में डीआरडीओ ने, ठीक है, अपना आर्टिलरी मिसाइल सिस्टम, ठीक है, आपको परीक्षण किया है बच्चे। आपको पता है मिसाइल मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, एक होता है, ठीक है, यदि सीधे पथ पर गमन करे, सीधे पथ पर गमन करे तो इसको क्रूज मिसाइल कहते हैं, सीधे पथ पर गमन करे क्रूज मिसाइल कहते हैं। बिना, ठीक है, आपको बिना गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव के गमन करता है तो क्रूज मिसाइल कहलाता है, और जब पाराबोलिक पथ पर गमन करता है तो इसको हम लोग बोलते हैं बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं। क्या कहेंगे, बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं बच्चे। तो ये ध्यान में रखिएगा, बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं। और हाल ही में आपको जो परीक्षण किया गया है वो कौन सा, तो बच्चे ठीक है, ये किया गया पिनाक मार्क टू का, पिनाक मार्क टू का, पिनाक मार्क टू का, ठीक है, पिनाक मार्क टू का किया गया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो ये आपको आ, दूसरा क्वेश्चन है बच्चे, करंट है, आगे देखते हैं कहां पर क्वेश्चन है। करंट है आपका, चलिए तो आ गए हम लोग 36 नंबर क्वेश्चन देखिए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। 36 नंबर में क्या कह रहा है, रासायनिक तत्वों के आवर्त सारणी के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। बच्चे यहाँ देखिए, पहले आयनन विभव है, फिर क्या है तो परमाणु भार है, फिर क्या है तो किसी निर्दिष्ट आवर्तक में जैसे परमाणु संख्या है तो विद्युत ऋणात्मकता कम होती है। तो ये देखिए क्या कह रहा है, तो आपको आवर्त की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, आवर्त। तो बच्चे जैसे ही आवर्त की बात करेंगे तो हम एक आवर्त लेते हैं, जरा देखिए लिथियम, ठीक है, परमाणु संख्या तीन, ठीक है, उसके बाद लिथियम, बेरिलियम परमाणु संख्या कितना चार, बोरोन परमाणु संख्या पांच, ठीक है, कार्बन परमाणु संख्या छह, नाइट्रोजन परमाणु संख्या सात, ठीक है, ऑक्सीजन परमाणु संख्या आठ, ठीक है, आपको आ, इसके बाद नियोन क्या हो जाएगा परमाणु संख्या नौ, तो बोलते हैं फ्लोरीन, फ्लोरीन पहले, फ्लोरीन परमाणु संख्या नौ और नियोन परमाणु संख्या क्या हो गया दस हो गया बेटा। तो ये देखिए ये हो गया। अब क्या कह रहा है इसमें, कह रहा किसी आवर्तक के अनुदस्थ आयनन विभव धीरे धीरे कम होता है। नहीं बच्चे, ठीक है, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर आपको पता है सबसे अधिक आयनन विभव अक्रिय गैस का होता है, सबसे अधिक आयनन विभव किसका होता है, अक्रिय गैस का होता है। तो जब हम बाएं से दाएं जाएंगे तो आयनन विभव का मान क्या होगा, क्रमशः बढ़ेगा। तो ये ध्यान में रखिएगा कि आवर्तक ये गलत हो गया बच्चे, पहला नंबर गलत हो। अब देखिए दूसरा क्या कर रहा है, तत्वों को, तत्वों के किसी एक में जैसे जैसे परमाणु भार बढ़ता है इलेक्ट्रॉन बंधुता कम होती है। बच्चे ठीक है, आपको पता है इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होगा इधर किसका होगा, फ्लोरीन का होगा। ऐसे क्लोरीन की सबसे अधिक विद्युत बंधुता होती है, तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी आपको वर्ग में बाएं से दाएं जाने पर क्या होता है, बढ़ता है। तो ये भी आपको गलत हो गया, कोई बात नहीं। करा किसी किसी वर्ग में पूछ रहा है, अच्छे बच्चे ये देखिए किसी वर्ग में जैसे जैसे परमाणु भार बढ़ता है, हाँ बच्चे बच्चे देखिए आवर्त में क्या होता है, बढ़ता है, लेकिन वर्ग की बात करेंगे तो वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होता है, घटता है। तो ये आपका सही है क्योंकि हम वर्ग यहाँ पर वर्ग कह रहा है, आवर्त नहीं कह रहा है, वर्ग कह रहा है। तो वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन बंधुता बढ़ता है। तो ये सही हो गया बच्चे। किसी निर्दिष्ट आवर्तक में जैसे जैसे परमाणु संख्या बढ़ती है विद्युत ऋणात्मकता, ठीक है, निर्दिष्ट विद्युत ऋणात्मकता क्या होता है, तो बच्चे सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मकता फ्लोरीन का होता है। तो बाएं से दाएं जाने पर आवर्त में क्या होगा, तो विद्युत ऋणात्मकता का मान बढ़ता है। तो ये आपको क्या होगा, ये सही हो गया। ये आपका विद्युत ऋणात्मकता क्या होता है, यहां देखिए क्या कर रहा है कि कम होती है, गलत बात है, गलत बात है। तो आपको सही क्या है, केवल दो सही है, केवल कौन सही है, दो आपका सही है। आंसर केवल होगा आपको दो, क्या होगा आंसर, केवल दो आपको होगा। रासायनिक तत्वों के संदर्भ में जब हम बाएं से दाएं जाएंगे तो आईपी यानी आयनन विभव, विद्युत बंधुत्व और विद्युत ऋणात्मकता तीनों का मान क्या होगा, आपको क्रमशः बढ़ेगा। और जब हम वर्ग में ऊपर से नीचे जाएंगे तो तीनों का मान क्या होगा, तो घटेगा। आपको ध्यान में रखना है कि आईपी, ठीक है, आईपी और कौन, आईपी, ध्यान दीजिए आईपी और क्या होगा, विद्युत बंधुत्व और क्या होगा, विद्युत ऋणात्मकता, तीनों का मान जो है पीरियड में, किसमें, पीरियड में, ठीक है। आपको ऊपर से नीचे जाने पर पीरियड में बाएं से दाएं, लेफ्ट टू राइट जाने पर सबका मान क्या होता है, बढ़ता है, और वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होगा, तो ये घटता है बच्चे, याद रखना है, घटता है, तो ये ध्यान में रखिएगा आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार आपसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है एक केजी के द्रव्यमान वाली एक वस्तु पूर्व की ओर दो मीटर पर सेकंड के एक समान वेग से चलता है, इस पर उत्तर की ओर डेढ़ न्यूटन का बल लगाया जाता है। दो सेकंड के बाद, ठीक है, दो सेकंड के बाद आपको क्या होगा, दो सेकंड के बाद वस्तु के विस्थापन का मान ज्ञात कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए बच्चे, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। एक केजी के द्रव्यमान वाली एक वस्तु, ठीक है, पूर्व की ओर, पूर्व की ओर जा रहा है, पूर्व की ओर जा रहा है, पूर्व हो गया, पूर्व की ओर जा रहा है, ध्यान दीजिए। अब देखिए डेढ़ न्यूटन का बल इधर की ओर लग, ऊपर की ओर, डेढ़ न्यूटन, डेढ़ पूर्व की ओर जा रहा है दो मीटर पर सेकेंड, कोई बात नहीं। डेढ़ न्यूटन का बल बल लगा, बल लगा, और यहां पर देखिए डेढ़ न्यूटन का जब बल लगा तो यहाँ त्वरण हम निकाल लेते हैं बच्चे, क्या निकाल लेते हैं, त्वरण निकाल लीजिए, त्वरण निकाल लीजिए। त्वरण ए बराबर क्या होगा, त्वरण ए बराबर, यहाँ देखिए त्वरण ए बराबर क्या होता है, एफ बटे एम हो जाता है। तो एफ का वैल्यू कितना है बच्चे, तो एक के जी है, ठीक है, और एफ का वैल्यू कितना है, तो डेढ़ न्यूटन है और एक के जी यानी डेढ़ हो गया आपको त्वरण, डेढ़ मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब हम क्या करें, तो यहाँ दो मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, दो मीटर पर सेकेंड, तो इसे यहां से यहां तक दो सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा, तो एस वन बराबर हो जाएगा you into T, तो दो गुना दो यानी चार मीटर, ठीक है, चार मीटर ये तय किया, किस बार, पूर्व की ओर। अब देखिए, ठीक है, आपको उत्तर की ओर बल लग रहा है, ये डेढ़ न्यूटन का बल उत्तर की ओर यहाँ पर लग रहा है, ठीक है, तो ये दो सेकंड में कहाँ जाएगा डेढ़ न्यूटन में, तो बच्चे आपको पता है कि S बराबर होता है क्या, S2 बराबर निकालते हैं, S1 तो निकल गया, S2 बराबर क्या निकालते हैं, तो UT plus half A T square, तो UT plus half A T square. तो बच्चे ठीक है, हाफ इंटू ए, ए का वैल्यू कितना है, तो डेढ़ है इंटू टी का स्क्वायर, ठीक है, या ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है, आपको क्या निकालना है, तो दूरी निकालना है, दूरी निकालना है, हम्म, और कितना समय जा रहा है बच्चे, तो एक केजी के द्रव्यमान वाली एक वस्तु पूर्व की ओर दो मीटर पर सेकंड के एक समान वेग से गति करता है, ठीक है, तो विस्थापन का मान क्या होगा, तो चार मीटर तो यहां निकल गया बेटा, ठीक है। अब देखिए चार मीटर निकल गया, अब हम क्या करेंगे, तो डेढ़ मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसका क्या हुआ, त्वरण हुआ बच्चे, हाँ, और दो सेकंड कर दीजिए, ठीक है, तो डेढ़ दो मीटर और ये हो गया ए बराबर एफ बटे एम, कितना है एफ का वैल्यू डेढ़ है, तो डेढ़, तो दो सेकंड के बाद तो डेढ़ दूनी कितना हो गया, तीन हो गया, ठीक है, और, और क्या हो जाएगा, तो यहाँ देखिए कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो थोड़ा सा और स्पष्ट कर रहे हैं, यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, तो बच्चे ठीक है डेढ़ गुना क्या कर दीजिए, ठीक है, डेढ़ गुना आपको दो सेकंड के बाद दूरी कह रहा है, तो डेढ़ गुना दो, तो चूंकि ये वेग का मान निकलेगा, किसका मान निकलेगा, वेग का मान, हमको क्या कर रहा है, विस्थापन निकालना है, तो एस, एस टू बराबर क्या हो गया, हाफ, ठीक है, U T plus half A T square, निकालिए ना इसको, क्या दिक्कत है, एस टू बराबर U T plus half A T square, कोई दिक्कत नहीं है।
यू का मान कितना है, तो यू का मान आपको दिया हुआ है कितना मीटर पर सेकंड, दो मीटर पर सेकंड, तो दो गुना दो और प्लस क्या हाफ इंटू ए, ए का वैल्यू कितना है बच्चे, तो ए का वैल्यू डेढ़ निकला है, इंटू टी का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर। यहाँ देखिए कितना हो जाएगा, तो दो दूनी चार और ठीक है दो दूनी चार और कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, इसको काट दीजिए, ठीक है, तो कट गया, तो डेढ़ दूनी तीन और चार प्लस कितना हो गया तीन, कितना हो गया बच्चे, तो सात, ठीक है सात मीटर दूरी तय करेगी। फिर से हम स्पष्ट कर रहे हैं इसको और अच्छे तरीके से बना देते हैं इसको। यहाँ देखिए थोड़ा सा पेज ले लेते हैं तो और मजा आएगा। हम्म, पेज तो है नहीं, इसको मिटा मिटा के बनाते हैं बच्चे। यहाँ देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है ठीक है एकदम सिंपल क्वेश्चन है, कह रहा है कि डेढ़ पूर्व की ओर गमन कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं, पूर्व की ओर गमन कर रहा है, ठीक है। यहां जब पहुंचा तो यहां एक बल लगा इसको ऊपर की ओर, तो ऊपर की ओर बल लगा, कितना न्यूटन का बच्चे, डेढ़ न्यूटन का बल लगा, डेढ़ न्यूटन का बल लगा, ठीक है। तो यहां से त्वरण निकाल लीजिए, ए बराबर क्या हुआ, एफ बटा एम, कोई दिक्कत नहीं। एफ का वैल्यू कितना है, तो एफ का वैल्यू है आपको कितना, डेढ़ न्यूटन बटा कितना कर लीजिए, द्रव्यमान एक के जी है, यानी डेढ़ मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब आपको दूरी तय करना है, तो विस्थापन एस बराबर क्या होता है, तो यू टी प्लस क्या हाफ ए टी स्क्वायर। कितने सेकंड की बात कर रहा है बच्चे, तो आपको दो सेकंड की बात कर रहा है, दूरी गमन कर रहा था किससे, दो मीटर पर सेकंड से, ठीक है। तो दो गुना क्या कर दीजिए, दो प्लस क्या हाफ गुना क्या कर दीजिए ए, ए का वैल्यू कितना है, तो डेढ़ है, डेढ़ है गुना दो का स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। तो ये आ जाएगा चार और प्लस क्या, ठीक है, एक बटा दो, दो दो काट दीजिए, डेढ़ दूनी क्या हो गया, तीन हो गया, तीन यानी सात मीटर हो जाएगा। कितना मीटर, सात मीटर हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा, सात मीटर आपका हो जाएगा। तो ये याद रखनी चाहिए आपको, एकदम क्लियर है कंसेप्ट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या कर रहा है। एक विद्युत गैजेट द्वारा 10 मिनट में इतना एम्पियर धारा खींची जाती है, तो माध्यम से प्रवाहित होने वाली विद्युत आवेश की मात्रा क्या होगी, तो आपको पता है Q बराबर क्या होता है, I T होता है। निकाल लीजिए अब I का वैल्यू कितना है, तो बच्चे I का वैल्यू 0.6 है, गुना T का वैल्यू कितना 10, गुना क्या कर दीजिए 60, सेकेंड में कर दीजिए, बदल दीजिए, तो क्या हो जाएगा, तो छह छह चार छत्तीस, तीन सौ साठ कूलम्ब हो जाएगा, तीन सौ साठ कूलम्ब हो जाएगा। देखिए कहां पर है, सी नंबर में है, तो ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं बायोडायवर्सिटी किससे संदर्भित है। बच्चे आपको पता है कि कहीं भी, ठीक है, बहुत सारी जैव विविधताएं एक साथ पाई जाती हैं, तो जैव विविधता, ठीक है, जैव विविधता का पुनः चक्रण बहुत आवश्यक है। तो पृथ्वी पर जो जैव विविधता पाई जाएंगी हर स्थान पर, आपको पता है केरल चलिए, बस केरल का पश्चिमी घाट चलिए, ठीक है, आपको पूर्वोत्तर भारत में चलिए, ठीक है, पूर्वोत्तर भारत में चलिए, आपको जयंतिया खासी में चलिए, ठीक है, आप चलते हैं कहां पर बच्चे, हम चलते हैं, ठीक है, पश्चिम बंगाल में सुंदरवन में चलिए, तो हर जगह अलग अलग प्रकार के जीवों में, ठीक है, विभिन्न प्रकार की विविधताएं पाई जाती हैं और इसे ही, ठीक है, आपको जैव विविधता कहा, कहा जाता है। और ध्यान में रखिएगा, नॉर्मन मॉर्थ ने सबसे पहले जैव विविधता शब्द का प्रयोग किया था। इनके अनुसार किसी भी स्थान विशेष पर बहुत सारे जीवों में विभिन्न प्रकार की विविधताएं पाई जाती है, जिसे हम जैव विविधता कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, कार रेडिएटर में पानी का प्रयोग किया जाता है। देखिए पानी जो होता है, पानी, पानी मतलब H2 हो गए बच्चे, दो गुण, दो गुण बहुत महत्वपूर्ण गुण होते हैं। इसका विशिष्ट उष्मा बहुत अधिक होता है, एक बात विशिष्ट उष्मा बहुत अधिक होता है, इसीलिए ये उष्मा को बहुत अच्छा से गेन करता है। उष्मा ग्रहण करने की क्षमता अधिक होती है, उष्मा ग्रहण करने की क्षमता अधिक होती है, करने, ग्रहण करने की क्षमता क्या होती है, बहुत अधिक होती है, क्षमता अधिक होती है, ये ध्यान में रखिएगा, अधिक होती है। एक बात। दूसरी बात क्या होगी कि बच्चे, ठीक है, ये H2 जो है इसका, ठीक है, आपको द्विध्रुव आघूर्ण बहुत अधिक होता है, द्विध्रुव आघूर्ण, द्विध्रुव आघूर्ण इसका क्या होता है, अधिक होता है, जिसके कारण क्या होगा, तो द्विध्रुव आघूर्ण के कारण यह जो है, ठीक है, किसी को भी अपने में घोल लेगा। तो देखिए उच्च विशिष्ट उष्मा क्षमता के कारण यह क्या करेगा, आसानी से उष्मा को ग्रहण कर लेने की क्षमता इसमें पाई जाती है। तो ये ध्यान में रखिएगा, उष्मा ग्रहण करने की क्षमता अधिक होती है, किसके कारण, तो विशिष्ट उष्मा के कारण होगा बेटा। तो ये ध्यान में रखिएगा आप लोग, बार बार इस तरह के प्रश्न आपसे पूछेगा। नेक्स्ट देखिए, ठीक है, तो ये आपको जीके का प्रश्न है बच्चे, हम लोग सीधे आगे बढ़ रहे हैं और बढ़ते हैं सीधे संतावन नंबर प्रश्न पर बच्चे, संतावन, फिफ्टी सेवन नंबर प्रश्न पर चलते हैं। क्या कह रहा है, अमेरिका में, ये क्या है अमेरिका, हाँ ये देखिए, कह रहा है तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म क्या होगा। तीसरे और चौथे बच्चे ये देखिए, तीसरा और चौथा, तो ये हो गया पहला, ठीक है, पहला क्षार धातु, ठीक है, दूसरा क्षारीय मृदा धातु, तीसरा एल्युमिनियम वर्ग है, तेरहवां वर्ग, तेरहवां, तेरहवां वर्ग है एल्युमिनियम वर्ग, कौन सा वर्ग, एल्युमिनियम। और चौदहवां, ठीक है, चौदहवां या चौथा समूह देखिए, चौथा समूह मतलब क्या हुआ बच्चे, चौथा समूह मतलब क्या हुआ, जैसे ले लीजिए एल्युमिनियम के बाद क्या आएगा, तो सिलिकॉन आएगा। तो सिलिकॉन ऑक्साइड जो है, सिलिकॉन ऑक्साइड, ठीक है, और एल्युमिनियम ऑक्साइड बच्चे, ठीक है, आपको सिलिकॉन ऑक्साइड जो है ये अम्लीय होता है, कैसा होता है, अम्लीय। लेकिन एल्युमिनियम ऑक्साइड जो होगा वो क्या होगा, एल टू ओ थ्री, ये उभयधर्मी होता है, क्या होता है, उभयधर्मी होता है। तो एकदम ध्यान में रखिएगा कि ठीक है, आपको तीसरे समूह के जो ऑक्साइड होंगे, तीसरे समूह के ऑक्साइड वो उभयधर्मी होगा, उभयधर्मी होगा, एम्फोटेरिक होगा बच्चे, एम्फोटेरिक होगा, यानी अम्ल और क्षारक दोनों की भांति व्यवहार करेगा। चौथे समूह का जो, ठीक है, ऑक्साइड होगा वो केवल और केवल अम्लीय प्रकृति का होता है, यानी अधातु के ऑक्साइड अम्लीय जबकि धातु के ऑक्साइड क्षारीय होते हैं। तो एकदम ध्यान में रखिएगा कि बेसिक और एसिडिक, बेसिक और एसिडिक ये दोनों होगा बच्चे, यानी आपको छप्पन का आंसर क्या हो जाएगा, छप्पन का आंसर क्या होगा, यहाँ देखिए, ठीक है, आपको बेसिक और एसिडिक उभयधर्मी ये भी है, बेसिक भी, बेसिक कैसे होगा, एसिडिक कैसे होगा, उपर्युक्त सभी मार सकते हैं आप लोग, ठीक है, क्योंकि ठीक है बेसिक और एसिडिक ए नंबर मारिए इसका आंसर, क्या मारिए, ए नंबर मारिए आप आंसर, ठीक है, बेसिक और एसिडिक होगा, ठीक है, बेसिक और एसिडिक होगा, यानी उभयधर्मी होता है, ठीक है। तीसरे और चौथे समूह के, ठीक है, तीसरे और चौथे समूह के धातु क्या होंगे, उभयधर्मी होगा एल टू ओ थ्री, कोई दिक्कत नहीं है, और अम्लीय होगा कौन, तो बच्चे चौथे समूह के धातु होंगे। लेकिन चौथा समूह में लेड भी है, लेड ऑक्साइड, लेकिन लेड जो है, लेड जो है चौथे समूह में यह उभयधर्मी होता है, इसीलिए बेसिक और एसिडिक दोनों होगा, आंसर ए नंबर मारिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एक तत्व एक्स के बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है, बाह्यतम कक्षा में ये देखिए एक्स के बाह्यतम कक्षा में कितने, चार इलेक्ट्रॉन है, और हाइड्रोजन के अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो एक इलेक्ट्रॉन होगा। तो उल्टा पुल्टा कर दीजिए बच्चा, क्या कर दीजिए, उल्टा पुल्टा कर दीजिए, तो क्या होगा, X H four, X H four, X H four, ध्यान में रखिएगा एक्स एच फोर होगा, एक्स एच फोर होगा। ये देखिए क्या हो जाएगा, तो एक्स एच फोर हो जाता है। तो आंसर हो जाएगा कौन, तो एक्स एच फोर हो जाएगा, आंसर डी नंबर होगा। क्या होगा, डी नंबर होगा। तो किसी यौगिक का सूत्र इसी तरह से निकालते हैं, देख लीजिए किस तरह से बनाते हैं, बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछेगा। नेक्स्ट देखिए, यदि एक मॉल में कोई व्यक्ति 50 न्यूटन के बल से ट्रॉली को खींचता है, 30 मीटर विस्थापित करता है, तो कार्य W बराबर क्या होता है, F डॉट S होता है, F डॉट S होता है। तो F का मान देखिए कितना है, तो बच्चे एफ एस कॉस थीटा होगा। तो ट्रॉली को खींचेगा तो खींचेगा तो क्या होगा, तो थीटा का मान यहाँ जीरो डिग्री, थीटा का मान कितना डिग्री, तो जीरो डिग्री हो जाएगा, और थीटा का मान जीरो मतलब वन होता है। तो बच्चे ठीक है, एफ एस, एफ का वैल्यू कितना है, पचास है, और एस का वैल्यू कितना है, तो तीस है, तो, तो तीस कर दीजिए, यानी पंद्रह सौ जूल एनर्जी होगा। तो देखिए पंद्रह सौ जूल कहाँ पर है, तो ए नंबर में है, तो ए नंबर आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ये आपका जीके का क्वेश्चन है बच्चे, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, सीधे चलते हैं अंठावन नंबर क्वेश्चन पर, मैंने बता दिया आपको। सीधे अब चलते हैं अड़सठ नंबर सवाल पर, अड़सठ, सिक्सटी एट, सिक्सटी एट नंबर सवाल पर देखिए क्या कर रहा है, सिक्सटी एट। यहाँ देखिए अम्ल वर्षा निम्नलिखित में से कौन सा, बच्चे आपको पता है अम्ल वर्षा मतलब जल में जब सल्फर डाइऑक्साइड मिलेगा तो ये बना लेगा सल्फ्यूरस अम्ल या सल्फ्यूरिक अम्ल बना लेगा, और जल में जब हम नाइट्रोजन ऑक्साइड मिलाते हैं तो ये बन जाता है क्या, नाइट्रिक अम्ल बना लेता है। और ये जल का जो, ठीक है, जल का जो क्या होता है पीएच मान, जल का पीएच मान पांच पॉइंट छह, जल का पीएच मान क्या करेगा, तो पीएच मान को पांच पॉइंट छह से कम कर देता है, छह से कम कर देता है, कम करता है, ठीक है, और जल को क्या कर देगा, अम्लीय, तो अम्लीय वर्षा में बदल देगा, अम्लीय वर्षा में बदल देता है। याद रखिए जल कैसा होगा, अम्लीय वर्षा में बदल जाता है। तो नाइट्रोजन और, ठीक है, कहाँ है, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड, यानी आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड, आंसर हो जाएगा कौन सा, तो ए नंबर आपका आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी पर अपना वायुमंडल क्यों है, तो बच्चे पृथ्वी जो है, पृथ्वी के चारों ओर वायु का एक मोटा सा आवरण है जिसे वायुमंडल कहते हैं, और पृथ्वी में गुरुत्वाकर्षण बल पाया जाता है जो इसको अपनी ओर खींच करके रखता है, यानी पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण ही पृथ्वी पर वायुमंडल पाया जाता है, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण ही पृथ्वी पर वायुमंडल पाया जाता है, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण ही, ठीक है, के कारण ही, ठीक है, आ, कारण ही पृथ्वी पर वायुमंडल पाया जाता है, पृथ्वी पर वायुमंडल होता है या पाया जाता है, वायुमंडल पाया जाता है, वायुमंडल पाया जाता है, एकदम ध्यान में रखिएगा।
ठीक है, तो चलिए बच्चे, बादल, बादल घनत्व के कारण वायु में बादल तैरता है, घनत्व के कारण गुरुत्वाकर्षण शक्ति आंसर हो गया। बच्चे पृथ्वी के घूर्णन के कारण क्या होगा, तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण आपको पता है पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री पर झुका हुआ है और दिन रात होते हैं। पवनों में गति इसके कारण होता है, पवन में गति पृथ्वी के घूर्णन के कारण ही होता है। तो ये बातें याद रखनी चाहिए। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण ही पृथ्वी में, ठीक है, आपको क्या पाया जाएगा, पृथ्वी पर वायुमंडल पाया जाता है। वायुमंडल अगर बात करें तो वायु का मिश्रण होता है और ठीक है, पृथ्वी चारों तरफ से एक मोटे से वायु के आवरण से घिरा है जिसे वायुमंडल कहा जाता है। ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, वातावरण का वह स्तर जो इलेक्ट्रॉन्स और धनात्मक आयंस के कुछ अंशों के मिश्रण से बना होता है क्या कहलाता है? बच्चे ये आयनोस्फीयर कहलाएगा। और आपको पता है कि पृथ्वी के चारों तरफ क्या होता है कि आयन मंडल होता है, सबसे नीचे कौन होगा, क्षोभ मंडल होगा, उससे नीचे क्या होगा, उससे ऊपर क्या होगा, तो समताप मंडल होता है, उससे ऊपर क्या होता है, तो बच्चे आयन मंडल होता है। और ये आयन मंडल क्या करता है कि सूर्य से आने वाले, ठीक है, आपको जो आयन मंडल क्या होता है कि पृथ्वी से परावर्तित, ठीक है, पृथ्वी से परावर्तित आपको रेडियो विकिरणों को, रेडियो किरणों को पुनः पृथ्वी पर भेज देता है, जिससे पृथ्वी पर आपको क्या होगा, दीर्घ रेडियो तरंगे जो है वापस लौट आती हैं और रेडियो का प्रसारण बहुत अच्छे तरीके से होता है बच्चे आयन मंडल के कारण। जबकि स्ट्रेटोस्फीयर में क्या होता है बच्चे, तो यहाँ पर ओजोन परत पाई जाती है जो सूर्य से आने वाले पराबैंगनी किरणों को क्या करता है, अवशोषित कर लेता है। ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मक्खन कोलाइड तब बनता है। बच्चे आपको पता होगा कि मक्खन, मक्खन कोलाइड है, कौन सा कोलाइड है, जेल कोलाइड है। मक्खन कोलाइड है कौन सा, तो बच्चे ये जेल कोलाइड है। और जेल कोलाइड में क्या होता है, जेल कोलाइड है बच्चे, gel colloid, G E L gel, gel colloid होता है। और ये क्या होता है, तो आपको ठीक है, अगर हम क्या करें तो कोई पदार्थ है उसमें, ठीक है, हम क्या करें, परिक्षिप्त कर देते हैं। याद रखिएगा, वसा को जल में परिक्षिप्त कर दिया जाता है, वसा को जल में परिक्षिप्त कर दिया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, तो कोलाइड कहते हैं बच्चे। क्या कहेंगे, कोलाइड कहते हैं। याद रखिएगा, कोलाइड कहते हैं, याद रखना है आपको, क्या कहेंगे, कोलाइड कहा जाता है। तो ध्यान में रखिएगा कि जब पानी में वसा छितरा दिया जाता है, जब पानी में वसा छितरा दिया जाता है, और आपको पता होनी चाहिए कि रक्त कौन सा कोलाइड है, तो रक्त जो है ध्यान में रखिएगा, रक्त जो है वह सोल कोलाइड है, ठीक है। कौन सा कोलाइड है, सोल कोलाइड है। रक्त कौन सा कोलाइड, सोल कोलाइड होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो ये तो आपको हिस्ट्री का क्वेश्चन है, सीधे चलते हैं बेरासी नंबर क्वेश्चन पर, ठीक है, सीधा बेरासी नंबर क्वेश्चन पर चलिए, 82। वातावरण में सबसे क्रियाशील पारिस्थितिक तंत्र कौन होता है? बच्चे एस्चुरी होता है, सर ने बताया होगा आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मृदा जल के माध्यम से सिर्फ मृदा के, अब मृदा में खनिजों, ये भी सर ने बताया होगा आपको।
सर बताएंगे आपको। चालक ओम के नियम के अनुसार, आपको पता है बच्चे, ओम के नियम के अनुसार किसी चालक के दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर उससे प्रवाहित धारा का क्या होगा, समानुपाती होता है। तो ओम का नियम क्या कहता है, V समानुपाती आई, और V बराबर क्या होता है, तो आर आई होता है, जहां आर क्या होगा, तो प्रतिरोध हो गया, आर क्या हो गया, प्रतिरोध हो गया, ठीक है, आर बराबर प्रतिरोध हो जाता है। बच्चे ये देखिए हम क्या कह रहे हैं कि चालक को सही ढंग से साफ करनी चाहिए, एकदम सही है। चालक को सही ढंग से प्रयोग करना चाहिए, चालक का तापक्रम स्थिर रखना चाहिए, ये सही है, ठीक है। तो आवश्यक शर्त क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट शर्त क्या होगा, तो बच्चे सबसे इंपॉर्टेंट शर्त इसका है कि चालक का जो है तापमान को हम क्या करते हैं, नियंत्रित करेंगे। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो भौतिक कारक को नियत, हम बार बार कहते हैं कि physical factors are taken to be constant, physical factors, physical factors are taken to be constant, तभी जाकर के ओम का नियम का पालन होता है। फिजिकल फैक्टर्स मतलब क्या हुआ, प्रेशर हो गया। फिजिकल फैक्टर्स मतलब क्या हुआ, टेम्परेचर हो गया, ठीक है। तो दाब और ताप को हम क्या करते हैं, यहां पर नियत रखते हैं, जिससे क्या होगा, तो दाब और ताप को क्या किया जाएगा, तो नियत किया जाएगा, ठीक है, नियत किया जाता है। तो तभी जाकर के आपको volume of the gas directly proportional to क्या होगा, बोलते हैं potential difference of the potential difference between two points of the conductor is directly proportional to electric current होगा, और यहीं से V बराबर आर आई निकलेगा बच्चा, तो ये ध्यान में रखिएगा। यदि करंट स्प्रिंग में प्रवाहित होता है तो क्या होगा, तो बच्चे करंट जो है वो क्या होगा, तो आपको संकुचित हो जाएगा। करंट जो है जैसे ही स्प्रिंग में प्रवाहित होगा, ध्यान दीजिएगा, जैसे ही आपको करंट को स्प्रिंग में प्रवाहित करेंगे तो क्या होगा करंट का, तो बच्चे आपको याद रखना चाहिए, हम बार बार बताते हैं कि बच्चे जैसे ही ये आपका स्प्रिंग है, कंसेप्ट पकड़िए, क्या कह रहा है, स्प्रिंग है, स्प्रिंग से करंट प्रवाहित कर दिए तो क्या होगा, तो बच्चे इसमें ठीक है आपको समान दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, तो दो चालक तार में अगर समान दिशा में धारा प्रवाहित होगी तो दोनों के बीच में आकर्षण बल काम करेगा। कौन सा बल काम करेगा, आकर्षण बल काम करेगा, और ये आकर्षण बल क्या करेगा, तो संकुचित कर देगा इसको, क्या करेगा, संकुचित करेगा। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं कि जब स्प्रिंग में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो दो स्प्रिंग के ठीक है फेरों के बीच में क्या होगा, तो आकर्षण बल काम करता है, जिसके कारण वह संकुचित हो जाता है। तो आंसर हो जाएगा ए नंबर। क्या होगा, ए नंबर आंसर होगा। याद रखिए समान दिशा में अगर धारा प्रवाहित की जाती है तो आकर्षण बल, अगर विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित की जाएगी तो प्रतिकर्षण बल लगता है बच्चे, प्रतिकर्षण बल लगता है। यहाँ आपको क्या होगा, तो प्रतिकर्षण होगा, ठीक है, और यहाँ क्या होगा, तो अट्रैक्शन होगा बच्चे, रिपल्सिव फोर्स और अट्रैक्टिव फोर्स होगा। तो ये ध्यान में रखनी चाहिए आपको। नेक्स्ट देखिए, कार के स्टीयरिंग में शामिल होता है। बच्चे आपको पता है कार का स्टीयरिंग है यहां से, और ये व्हील लगा हुआ है दो, यहां पर व्हील लगा हुआ है, यहां भी व्हील लगा हुआ है। तो एक दो समान बल, ये देखिए एफ वन और एफ टू दो बल है, ठीक है, ये जो एक कार्यकारी रेखा पर काम करता है, ठीक है, और कार्यकारी रेखा पर काम करता है। तो दो बल जो अलग अलग रेखाओं पर नहीं बच्चे, दो बल, ठीक है, बलों का युग्म जो विपरीत दिशाओं में तथा उसी रेखा पर कार्य करता है, ये दोनों का दिशा क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट होगा बच्चे, डिफरेंट डिफरेंट होगा। तो यहाँ पर बलयुग्म कार्य करता है, स्टीयरिंग के मोड़ने में बलयुग्म कार्य करेगा जो, ठीक है, आपको क्या करता है, अपोजिट डायरेक्शन में होता है, समान परिमाण का बल एक ही रेखा पर लेकिन विपरीत दिशा में कार्य करता है, तो ये ध्यान में रखनी चाहिए आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बहुत से कणों से मिलकर बना हुआ एक पिंड जो दृढ़ पिंड कहलाता है, यदि उसके दो बच्चे दृढ़ पिंड तभी होगा जब यहां से मान लीजिए इसका एक कण का दूरी आर वन है, ये अक्ष है कोई, और यहां से इसकी दूरी are to, ये कभी बदले नहीं, यानी ठीक है आपको नियत रहते केवल जब पिंड स्थिर, नहीं गलत बात है बच्चे, नियत रहती जब के, पिंड के रेखीय गति करता हूं, गलत बात है, नियत रहती जब केवल जब पिंड स्थिर अवस्था में रहता है। यहां देखिए क्या कह रहा है, कहां कहना क्या चाह रहा है, कहना चाह रहा है कि पिंड का प्रत्येक बिंदु जो है वो नियत अवस्था में रहेगा। क्या होगा तो जब नियत रहती है क्या होगा, रिमेन्स कांस्टेंट, यानी इसका प्रत्येक बिंदु हमेशा, मैंने क्या कहा, किसी अक्ष के परितः, तभी वो रिजिड कहलाएगा जब अक्ष से उसकी दूरी जो है, कणों की दूरी, ये क्या होगा, नियत स्थिति में ठीक अवस्थित रहता है। A body made from various particles is called rigid body when the distance between two point particles is remain constant. ये कभी चेंज नहीं होगा, यानी R1 और R2 अपना फिक्स होगा बच्चे, तो ये हमेशा नियत रहती है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग है। मैं बार बार बोलता बताता हूं बच्चे कि विद्युत चुंबकीय तरंग कौन कौन होता है, तो gamma X U V I M R, gamma मतलब गामा किरण, एक्स मतलब एक्स किरण, यू मतलब पराबैंगनी, वी मतलब दृश्य, आई मतलब अवरक्त, एम मतलब माइक्रो, आर मतलब क्या, रेडियो तरंग। ये सभी जो है आपको विद्युत चुंबकीय तरंग हैं, लेकिन आपको कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है तो ध्यान में रखिएगा, अल्फा किरण विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, पराश्रव्य तरंग नहीं है, बीटा किरण नहीं है, विद्युत चुंबकीय तरंग है एक्स किरण विद्युत चुंबकीय तरंग है, ये ध्यान में रखिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, किसके प्रयोग के जरिए धातु की उच्च शुद्धता प्राप्त की जा सकती है। बच्चे विद्युत अपघटनीय न्यूनीकरण यानी इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस विधि के द्वारा आपको ठीक है शुद्ध धातु प्राप्त कर सकते हैं, यानी आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। क्या होगा, विद्युत अपघटन प्रक्रिया के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, शुद्ध धातु, सबसे शुद्ध धातु प्राप्त किया जाता है। जैसे एल्युमिनियम, ठीक है, बॉक्साइट का हम क्या करते हैं तो विद्युत अपघटन करते हैं जिससे सबसे शुद्ध धातु प्राप्त करते हैं। जबकि थर्माइट प्रक्रिया है, गर्म करेंगे, कार्बन रिडक्शन यानी कार्बन को हटाएंगे, हाइड्रोजन रिडक्शन यानी हाइड्रोजन को हटाएंगे, तो बच्चे हाइड्रोजन को हटाएंगे यानी अवकरण करेंगे, बच्चे हाइड्रोजन को हटाएंगे यानी आपको ऑक्सीकरण करेंगे। तो ये सब आपको उतना अच्छा ठीक है शुद्ध धातु नहीं देगा, लेकिन विद्युत अपघटन में ठीक है प्योर आपको शुद्ध धातु प्राप्त होता है। इसमें क्या करते हैं कि दो आपको क्या लेते हैं, दो आ, दो इलेक्ट्रोड लेंगे, एक निगेटिव दूसरा क्या लेंगे पॉजिटिव लेंगे, और उससे विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, तो निगेटिव पर खुद ब खुद आपको क्या उत्पन्न हो जाएगा, तो शुद्ध धातु प्राप्त हो जाता है, कैथोड पर शुद्ध धातु प्राप्त होता है। चलिए देखते हैं हम लोग नेक्स्ट, कार्नालाइट किसका है इसके बच्चे, तो कार्नालाइट पोटेशियम का अयस्क है, इसका फॉर्मूला होता है KCl into MgCl two into six S two होता है, KCl into MgCl two into six S two. Aluminium का क्या होता है, बॉक्साइट होता है, Al two O three into two S two होगा, ठीक है। मरकरी का सिनेबार होता है, एच जी एस होगा, सिनेबार होता है एच जी एस।
जबकि आपको यूरेनियम का क्या होगा, पिच ब्लेंड होता है बच्चे, पिच ब्लेंड होता है, एच जी एस बोलते हैं, एच जी एस बोलते हैं, ठीक है। इसको सीनेबार होता है, क्या होता है, सीनेबार, सीनेबार होता है। जबकि ये बॉक्साइट हो गया बच्चे, क्या हो गया, बॉक्साइट होता है, बॉक्साइट होता है। जबकि कार्नेलाइट तो मैंने बता ही दिया, K C L into M G C L two into six S two. Uranium का पिच ब्लेंड होता है और इसका फॉर्मूला होता है यू थ्री ओ एट होता है, यू थ्री ओ एट होता है। तो कार्नेलाइट किसका अयस्क है, तो पोटेशियम का अयस्क है। चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन सा औद्योगिक या रासायनिक प्रदूषण से संबंधित नहीं है बच्चे? नाइट्राइट प्रदूषण की वजह से, ठीक है, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। और यह, ठीक है, आपको, ठीक है, आपको क्या होता है, औद्योगिक उपकरणों से निकलता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम होगा, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। जबकि सल्फेट से क्या होगा, तो बच्चे सल्फेट से बहुत सारा रोग होता है, जनरली त्वचा, त्वचा, त्वचा विकार होता है, त्वचा विकार उत्पन्न होगा। जबकि मरकरी से क्या होगा, तो मिनीमाता रोग होता है, मिनीमाता रोग होता है, मिनीमाता रोग होता है, ठीक है। प्रोटोजोआ संदूषण से किसी प्रकार का रोग नहीं होगा। आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर। क्या होगा, ए नंबर, यानी औद्योगिक या रासायनिक प्रदूषण नहीं है। प्रोटोजोआ संदूषण औद्योगिक या रासायनिक प्रदूषक नहीं है, लेकिन प्रोटोजोआ प्रदूषण से बहुत सारा रोग होता है बच्चे। जैसे आप ले लीजिए, ठीक है, एंटअमीबा हिस्टोलिटिका से क्या होगा, तो अमीबियासिस रोग होता है, ठीक है, तरह तरह का प्रोटोजोअन से रोग होता है। यानी खराब पानी से, प्रोटोजोअन के खराब पानी से पी लिए तो आपको हैजा या बहुत तरह का रोग होता है बच्चे। यहां देखिए, तो वर्ष 2015 में अंटार्कटिका में स्थापित अनुसंधान संस्थान कौन है, तो भारतीय है बच्चे, ठीक है। जबकि आपको पता होनी चाहिए कि सबसे पहले भारत ने दक्षिण गंगोत्री, उसके बाद अंटार्कटिका में, ठीक है, आपको दक्षिण गंगोत्री, दूसरा नम-, दूसरे नंबर पर मैत्री, और फिर जाके 2015 में भारती की स्थापना की थी बच्चे। ये क्या है, अंटार्कटिका में भारत का अनुसंधान केंद्र है। नेक्स्ट देखिए, टेकियोन से क्या तात्पर्य है बच्चे? टेकियोन मतलब क्या होगा, तो प्रकाश की गति से तीव्र चलने वाले कणों को हम टेकियोन्स कहते हैं। वह कण जो प्रकाश की गति से, यानी velocity of light three into ten to the power eight metre per second होता है, इससे अधिक वेग से चलने वाले, ठीक है, कणों को हम क्या कहते हैं, टेकियोन्स कहते हैं बच्चे। तो ये ध्यान में रखिएगा। जबकि भारी नाभिक वाला अणु का भाग, तो ये नाभिक कहलाता बच्चे। जनरली ये क्या करता है, तो वायु जनरली ये क्या करेगा, तो आपको टूट करके खुद ब खुद, ठीक है, रेडियो सक्रियता के माध्यम से टूट करके आपको पर्यावरण में बिखर जाता है। वायु में ध्वनि की गति से तीव्र चलने वाले कण को हम क्या कहते हैं, तो इसको बोलते हैं, याद रखिए, सुपरसोनिक। क्या बोलेंगे, सुपरसोनिक कहा जाता है बच्चे, सुपरसोनिक कहा जाता है। तो ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, जैव आवर्धन का सर्वाधिक विषाक्त का कौन किसमें होगा बच्चे, तो जो जितना ऊपर होगा, या देखिए जो जितना आपको ऊपर होगा उसमें, ठीक है, जो जितना ऊपर होगा उसमें, ठीक है, यानी किसमें ऊपर होगा, तो बच्चे आपका जो फूड पिरामिड है उसमें जो जितना ऊपर होगा उसमें उतना ही, ठीक है, आपको संदूषक होगा बच्चे, उस उतना ही जैव आवर्धन होगा। याद रखिए उत्पादक में बहुत कम जैव आवर्धन होता है, यानी जैव आवर्धन का मतलब क्या होगा, तो किसी विषाक्त पदार्थ का यदि शरीर में मात्रा बढ़ता जाएगा तो उसको बोलते हैं क्या, जैव आवर्धन कहते हैं। तो यहां पर देखिए सबसे कम होगा, ठीक है, उत्पादक में, उसके बाद ठीक है आपको भोक्ता में उससे कम होगा, ठीक है, आपको सबसे पहले प्राथमिक उपभोक्ता में उससे कम होगा, द्वितीयक उपभोक्ता में सबसे अधिक होता है बच्चे, तो द्वितीयक उपभोक्ता हो जाएगा। याद रखिएगा कौन होगा, द्वितीयक उपभोक्ता हो जाएगा। तो जैव आवर्धन का सर्वाधिक विषाक्त संकेंद्रण होता है किसमें, तो द्वितीयक उपभोक्ता में होता है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से बिजली का नवकरणीय संसाधन कौन है? तो बिजली का नवकरणीय संसाधन कौन होगा बच्चे? तो यहाँ देखिए प्राकृतिक गैस होगा। कौन होगा? प्राकृतिक गैस सबसे नवीकरणीय संसाधन है बच्चे। हम कोयला से पहले भी प्रभाव प्राप्त कर रहे थे, पेट्रोलियम से भी प्राप्त कर रहे थे, लेकिन प्राकृतिक गैस से, ठीक है, नहीं कर रहे थे। तो ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए बच्चे, ठीक है, प्राकृतिक गैस नवकरणीय नहीं है, अनवकरणीय, लेकिन हम अगर हम इसको कहें तो ये अपरंपरागत जरूर हो सकता है, अपरंपरागत जरूर हो सकता है, नया है अभी। लेकिन अगर बात करें कि सबसे नया, तो बच्चे बार बार रिन्यूएबल कर सकते हैं जल को। किसको? क्योंकि जल का चक्र होता है, जल का क्या होता है? चक्र होता है। तो आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर। याद रखिए, निम्नलिखित में से बिजली का नवकर, नवकरणीय मतलब क्या होता है? जिससे बार बार, ठीक है, रिसाइकलिंग करके उसको हम क्या कर सकते हैं, वापस यूज कर सकते हैं, उससे ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं, उसको नवकरणीय कहा जाता है, रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी कहा जाता है। जैसे जल, जैसे सूरज, जैसे आपको ले लीजिए सूरज ले लीजिए, जैसे लीजिए टाइडल एनर्जी ले लीजिए, जैसे बहुत सारा एनर्जी, पवन ऊर्जा लीजिए, तो ये सब क्या है? नवकरणीय, ठीक है, ऊर्जा का स्रोत है। नेक्स्ट देखिए, वायु प्रदूषण का संकेतक कौन है? तो लाइकेन है। किसी भी स्थान पर अगर वायु प्रदूषण हो जाता है तो उसका सबसे बड़ा सूचक कौन हो गया? तो लाइकेन है। और मैं बताता भी रहता हूं, लाइकेन जो है SO2 sulphur dioxide के प्रदूषण को जनरली बताता है। ब्रायोफाइटा जल प्रदूषण को बताएगा, ब्रायोफाइटा जल प्रदूषण को बताने का काम करता है बच्चे, जल प्रदूषण को बताता है कौन? तो आपको ब्रायोफाइटा बताएगा, ध्यान में रखिए। कवक जो है, कवक, कवक देखिए अलगी लिख दिया है, गलत है, अलगी मतलब शैवाल होता है, कवक मतलब फंगी होता है, तो ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, न्यूरॉन का कौन सा हिस्सा जानकारी प्राप्त करता है? बच्चे आपको पता है न्यूरॉन्स में जानकारी प्राप्त करने का हिस्सा कौन होगा? तो बच्चे ये डेंड्राइट्स होता है। जनरली ये न्यूरॉन्स मान लीजिए है तो न्यूरॉन्स से बहुत सारे हेयर लाइक स्ट्रक्चर निकले रहते हैं और ये एक्सॉन होता है बच्चे, क्या होता है? एक्सॉन होता है, यहाँ सेंटर हो गया। और न्यूरॉन्स एक दूसरे से जब जुड़ा रहता है जिस स्थान पर, उसको साइनेप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? साइनेप्स कहते हैं। तो इंफॉर्मेशन गैदर करने का काम कौन करता है? तो डेंड्राइट्स करेगा। कौन करेगा? डेंड्राइट्स करता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, किसी अम्ल और क्षार मिलकर अभिक्रिया करते हैं बच्चे, जैसे ही एसिड बेसिस से रिएक्ट करेगा तो ये बनाएगा सॉल्ट और वाटर का निर्माण करेगा, सॉल्ट और वाटर का निर्माण करेगा। तो एसिड और बेसिस रिएक्ट करके सॉल्ट और वाटर का निर्माण करता है। यानी याद रखिएगा अम्ल और क्षारक मिलकर के लवण और जल, यानी दोनों होगा, लवण और जल दोनों होगा, यानी आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर, लवण और जल का निर्माण करता है। और इस अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, यदि किसी नए पदार्थ को बनाने के लिए दो या दो से अधिक पदार्थों को मिलाया जाता है तो रासायनिक प्रतिक्रिया को कहा जाता है। बच्चे दो या दो से अधिक, बच्चे आपको पता है ये मान लीजिए कैल्शियम ऑक्साइड है और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ दिया तो बन गया कैल्शियम कार्बोनेट। तो ऐसी अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया कहते हैं, संयोजन अभिक्रिया कहते हैं, संयोजन अभिक्रिया कहते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहेंगे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहेंगे। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, देखिए प्राकृतिक गैस, ठीक है, किस यौगिक से बना है? तो प्राकृतिक गैस मीथेन का बना होता है, याद रखिएगा। नेचुरल गैस किसका बना होगा? मीथेन। मीथेन को हम मार्स गैस कहते हैं और मीथेन आपको मीथेन यानी प्राकृतिक गैस से बनाए जाते हैं कौन कौन? सीएनजी बनाए जाएंगे बच्चे, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। पीएनजी बनाए बनाए जाएंगे, पाइप नेचुरल गैस। एलएनजी बनाया जाएगा, लिक्विफाइड नेचुरल गैस बनाया जाता है। तो ये सब ध्यान में रखनी चाहिए, ठीक है। चलिए, तो ये आज का सेशन है बच्चे, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।
हेलो विद्यार्थीगण, मैं S.K. Kashyap आप तमाम विद्यार्थी का हार्दिक अभिनंदन करते हूँ। सभी विद्यार्थियों गुड आफ्टरनून। तो विद्यार्थीगण, जैसा कि ज्ञात है कि क्विज टेस्ट अर्थात इसमें जो 100 प्रश्न का सेट है, लगभग 60-65 क्वेश्चन जहां आर्ट्स पोर्शन का अर्थात history, polity, economic, geography, current affairs, static, GK का होता है, जो सिर्फ रेलवे एसएससी नहीं बल्कि यहां पर देखिए स्पष्ट है बीपीएससी और अदर कोई भी आप एग्जाम देते हैं जिसमें सामान्य अध्ययन आपका एक विषय होती है, तो हर एग्जाम में आपको उतना ही प्रभावी होगा। प्रत्येक एग्जाम का जो परीक्षा का पैटर्न है उसको आधार बनाकर वैज्ञानिक रूप से परीक्षण करके इसमें प्रश्न की को सेट की जाती है। और मैं आपके सामने इस तमाम प्रश्नों का एक्सप्लेनेशन के लिए मौजूद हूं, जहां हर प्रश्न का क्यों और कैसे के साथ पूरी प्रश्न का तार्किक रूप से, सारगर्भित रूप से, प्रत्युत समुत्पाद के आधार पर, कार्य कारण सिद्धांत के आधार पर उत्तर दिया जाएगा। हर एक प्रश्न का पूरी व्याख्यात्मक, वर्णनात्मक, विश्लेषणात्मक तरीके से सरल से सरल भाषा में आपके सामने उसे प्रस्तुत किया जाएगा, ताकि आपका नॉलेज ब्रीफ हो, बेहतर हो, नैरो नॉलेज से निकलकर आप ब्रीफ नॉलेज के रास्ते पर चल पड़े। इतनी बेहतर नॉलेज हो, इतना आपके आत-, अंदर का आत्मविश्वास जाग जाए और सफलता आपका मार्ग प्रशस्त करे। तो प्रश्न आपके सामने है, पर्यावरण संरक्षण से संबंधित मामले में शीघ्र निपटान करने के लिए राष्ट्रीय हरित अधिकरण, तो राष्ट्रीय हरित अधिकरण क्या बोलते हैं? N G T, national, national green tribunal, जिसकी स्थापना 2010 ईस्वी में हुआ। तो 2010 ईस्वी में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की स्थापना हुआ ताकि पर्यावरण को हरा भरा रखा जा सके, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने से रोका जा सके, पर्यावरण की संतुलन के लिए पेड़ पौधे का 33% भूभाग पर होना आवश्यक है। तो पर्यावरण की संतुलन को बनाए रखने के लिए इसकी शुरुआत किया गया था। अब जब ये मालूम है कि 2010 ईस्वी में यह एक न्यायिक प्रक्रिया के तहत इसका काम किया जाता है, उच्च न्यायालय के समकक्ष ये न्यायालय का तरह कार्य करता है। तो 2010 में अब देखिए आपके सामने योजना है 12वीं पंचवर्षीय योजना, जो योजना 2012 से 2017 तक के लिए था। तो स्पष्ट है कि ये उत्तर नहीं होगा। 11वीं पंचवर्षीय योजना जो 2007 से 2012 तक के लिए था, तो स्पष्ट है कि 11वीं पंचवर्षीय योजना इसका उत्तर होगा। 10वीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 2007 तक के लिए, 9वीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ संतानवे से 2002 तक के लिए बनाया गया था। तो ये 12वीं पंचवर्षीय योजना जो अंतिम पंचवर्षीय योजना रहा, क्योंकि 12वीं पंचवर्षीय योजना के काल में ही योजना आयोग जो कि पंचवर्षीय योजना का निर्माण करता था उसे विघटन करके नीति आयोग का गठन किया गया। योजना आयोग के द्वारा पांच-पांच वर्षों के लिए वार्षिक योजना को तैयार की जाती थी, इसलिए इसके द्वारा निर्मित योजना को पंचवर्षीय योजना के नाम से जाना गया। दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं तीनों पंचवर्षीय योजना में आठ, आठ दशमलव एक परसेंट का विकास दर जीडीपी दर को निर्धारित किया गया था, जहां दसवीं पंचवर्षीय योजना का मूल थीम था मानव विकास, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का था समावेशी विकास और बारहवीं पंचवर्षीय योजना का था तीव्र सतत समावेशी विकास योजना का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। जबकि नौवीं पंचवर्षीय योजना में सामाजिक न्याय के साथ समानता को अपन मूल थीम बनाया गया था। तो प्रश्न भले एक है, लेकिन जब आप एक्सप्लेनेशन क्लास में पहुंचते हैं तो हिंदी का जो दो आपका गीत था कि जब देख कर चलो आगे भी नहीं पीछे भी, दाएं भी नहीं बाएं भी, ऊपर ही नहीं नीचे भी, तो मूल उद्देश्य जो होता है एक्सप्लेनेशन का यही होता है कि हर प्रश्न का हर विकल्प का प्रश्न से यदि संबंध है या वो विकल्प स्वतंत्र प्रश्न बनने की क्षमता रखता है तो उसका ज्ञान आपको प्राप्त हो, उसकी नॉलेज हो, ताकि हर प्रश्न का कॉन्फिडेंस के साथ आप उत्तर दे सके। और यदि आपको लगता है कि हमारी पढ़ाई आपके अनुकूल है, कहीं न कहीं मैं आपको आपके ज्ञान के वर्धन में, ज्ञान वर्धन में सहयोगी हूं, तो यकीनन तौर पर लाइक करना, शेयर करना ना भूलें विद्यार्थीगण। और यदि कहीं लगता है कमजोरी है किसी प्रश्न में, किसी विकल्प का कुछ और एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता है जो प्रश्न से ताल्लुकात रखता है, तो आप वो भी अपने कमेंट के माध्यम से आप जरूर प्रकट करेंगे। परवलयिक गर्त दिश इंजन और प्रौद्योगिकी सेंट्रल वार इस निम्नलिखित में से किस नवीनीकरण ऊर्जा, चलिए तो चलिए साइंस से जुड़ा हुआ है क्वेश्चन, साइंस वाले सर इसको बताएंगे। 1906 में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमान के शिष्टमंडल, मिंटो 1905 से 10 तक लॉर्ड मिंटो भारत का गवर्नर जनरल था। शिमला में उनके द्वारा मिला कौन? मुसलमानों का प्रतिनिधि जिसका नेतृत्व कर रहे थे आगा खां। तो आगा खां के नेतृत्व में मुसलमान का प्रतिनिधि उनसे मिला। मात्र छह घंटे की वार्तालाप में उसे वो तमाम तथ्य, तमाम मांग को पूरा करने का आश्वासन मिल गया, जिसे 1885 से 1905 तक कांग्रेस 20 वर्षों में अपनी मांग को मनवाने में सफल नहीं रहा, जहां मुसलमानों का प्रतिनिधि मात्र छह घंटा के मुलाकात में अपनी तमाम मांग को मनवाने में सफल रहा, जो सांप्रदायिक निर्वाचन के नाम से जाना गया, जहां मुसलमानों को सांप्रदायिक आधार पर, धर्म के आधार पर अपना प्रतिनिधि अलग से चुनने का अधिकार दिया गया। इसी सम्मेलन का, इसी मीटिंग का प्रतिफल हुआ दिसंबर 1906 में आगा खां एवं सलीमुल्लाह खां ने मुसलमानों के हितों पर आधारित मुस्लिम लीग नामक एक दल का गठन कांग्रेस के समानांतर के रूप में किया। इसके द्वारा क्या मिला? इसके द्वारा मुसलमानों का पृथक निर्वाचन पद्धति को, अर्थात मुसलमान अपना प्रतिनिधि अलग से चुनेंगे, इसका प्रावधान किया गया। संयुक्त निर्वाचन शुरू से ही था, जिसे कि मुसलमानों के द्वारा विरोध किया गया था। राष्ट्रीय शोक दिवस, बंगाल विभाजन जिस दिन हुआ 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन के दिन रविंद्रनाथ टैगोर के कहने पर संपूर्ण बंगाल में शोक दिवस मनाया गया। बंगाल में हिंदू मुस्लिम एकता को प्रदर्शित करने के लिए हिंदुओं का पर्व जिसे रक्षाबंधन के नाम से जानते हैं, उस रक्षाबंधन पर्व को स्पेशल हिंदू मुस्लिम के एकता के प्रतीक के तौर पर मनाने का निर्णय लिया गया, ताकि हिंदू मुस्लिम को और मुस्लिम हिंदू को राखी बांधकर अपनी एकता का प्रदर्शन कर सकें।
बंगाल विभाजन के विरोध में ही स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी, जिसकी घोषणा अगस्त 1905 में ही किया गया था कि यदि बंगाल विभाजन की जाती है तो स्वदेशी आंदोलन चलाया जाएगा। तो बंगाल विभाजन के विरोध में राष्ट्रीय शोक दिवस मनाया गया। तो आंसर आपका सी होता है, महात्मा गांधी की मृत्यु को शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। भारत विभाजन के दिन को देखिए इसी वर्ष त्रासदी दिवस के रूप में मनाने की घोषणा किया गया है। कांग्रेस विभाजन सबसे पहली बार हुआ था 1907 में। गरम दल और नरम दल का विभाजन हुआ, जिसे सूरत फूट या सूरत विभाजन के नाम से जाना गया। रॉलेट एक्ट के विरोध में किसने लगान न देने का आंदोलन चलाने का रॉलेट एक्ट कब आया? तो 1919 में सिडनी रॉलेट, सिडनी रॉलेट के द्वारा तैयार किया गया प्रारूप को ही रॉलेट एक्ट कहा गया। इस एक्ट को काला कानून के नाम से जाना गया। इसे नो वकील नो अपील नो दलील के नाम से जाना गया। इस एक्ट के द्वारा पुलिस अधिकारी को यह अधिकार दिया गया, पुलिस अधिकारी को यह अधिकार दिया गया कि किसी भी भारतीयों को संदेह के आधार पर, यदि संदेह हो कि अमुक भारतीय अंग्रेजी हितों का नुकसान कर सकते हैं, तो उन्हें बिना किसी कागजात के, बिना कोई कारण बताए हुए अनिश्चित काल तक उन्हें कारागार में रखा जा सकता था। इसलिए इसे काला कानून कहा गया। इसी एक्ट के विरोध में महात्मा गांधी असहयोग आंदोलन को चलाए थे। इस एक्ट के विरोध में पहली बार महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय स्तर पर 6 अप्रैल 1908 को, 1919 को पूरे देश में देशव्यापी हड़ताल की शुरुआत किए थे। रॉलेट सत्याग्रह की शुरुआत महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। लेकिन यहाँ प्रश्न है लगान न देने का आंदोलन, कि लगान किसान न दे। तो आर्य समाज का संस्थापक में से एक स्वामी श्रद्धानंद, डीएवी स्कूल के संस्थापक स्वामी श्रद्धानंद, स्वतंत्रता सेनानी से जुड़े हुए स्वामी श्रद्धानंद थे जिन्होंने ये विचार दिया था। जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर स्वदेशी आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जो होलिका दहन की जा रही थी उसे जलाया जा रहा था, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने उसका विरोध किया कि यह निर्मम बर्बादी है। महात्मा गांधी का आंदोलन में विदेशी वस्त्रों का होलिका दहन का रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा विरोध किया गया। इसका आंदोलन का नेतृत्व किए गए महात्मा गांधी के द्वारा और प्रस्ताव दिया गया था स्वामी श्रद्धानंद, अर्थात आंसर आपका होता है डी।
हिमालय पर्वत श्रेणी की सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित दर्रा है। दर्रा कहते हैं पर्वत का वो कटा छटा भाग, पर्वत का वो संकीर्ण भाग जो इस पार से उस पार आने जाने का मार्ग उपलब्ध कराता है। भारतीय इतिहास दर्रा से दहशत में रहा है। खैबर दर्रा वो दर्रा है जहां से कई बार अरब आक्रमण हुआ और भारतीयों के खून से लथपथ यह भूमि जो है सो रंगा रहा। वो दर्रा ही था जो अरब के व्यापारियों को भारत में आने का रास्ता उपलब्ध कराता था। दर्रा के क्षेत्र में देखा जाए, चलिए रोहतांग दर्रा, तो रोहतांग दर्रा जो आपका है इसकी ऊंचाई हो जाती है उनचालीस सौ अठहत्तर, उनचालीस सौ अठहत्तर मीटर रोहतांग दर्रा के ऊंचाई है। ये दर्रा आपका हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। बुर्जिल दर्रा, बुर्जिल दर्रा की ऊंचाई है इकतालीस सौ, इकतालीस सौ मीटर बुर्जिल दर्रा की ऊंचाई है, जो श्रीनगर और पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर का गिलगित को जोड़ती है। काराकोरम यही सबसे ऊंचाई पर अवस्थित दर्रा है। काराकोरम दर्रा की ऊंचाई है 5540 मीटर। ये ऊंची दर्रा है जो अधिकृत कश्मीर के अर्थात पाक, पाक अधिकृत पीओके के क्षेत्र में पड़ता है। तो काराकोरम दर्रा सबसे ऊंचाई, जोजिला दर्रा, जोजिला दर्रा की ऊंचाई जो होती है वो पैंतीस सौ अट्ठाईस, पैंतीस सौ अट्ठाईस मीटर जोजिला दर्रा की दर्रा ऊंचाई हो जाती है, जो कि श्रीनगर और लेह लद्दाख को जोड़ने का काम करता है। तो यहाँ पर आंसर देखिए आपके सामने, चारों की ऊंचाई, चारों कहाँ है ये भी स्पष्ट हो चुका। तो भले प्रश्न एक होता है तो आप देख रहे हैं हर प्रश्न का जब आप डिस्कशन क्लास में आते हैं तो उसकी उपयोगिता की हर एक प्रश्न का जब अध्ययन करते हैं तो घर पर केवल एक, लेकिन जब डिस्कशन क्लास में आते हैं तो न्यूनतम चार पांच सात क्वेश्चन तक एक एक क्वेश्चन से हल होता है। तो यही डिस्कशन क्लास की मूल थीम है, मूल उपयोगिता है। रबर की खेती, रबर एक उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंध जलवायु का, आर्द्र जलवायु का पौधा होता है। रबर सदाबहार वन, सदाबहार वन का रबर उत्पाद होता है। रबर के लिए जहां 200 सेंटीमीटर की वर्षा चाहिए, 27 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान चाहिए। रबर सबसे ज्यादा थाईलैंड, मलेशिया, सिंगापुर, भारत के क्षेत्र में रबर का उत्पादन होता है। लेकिन कृत्रिम रबर जो कि लेबोरेटरी में बनता है, सबसे ज्यादा रबर का उत्पादन कृत्रिम रबर का अमेरिका और उसके बाद जर्मनी, जबकि प्राकृतिक रबर में नंबर वन हो जाता है थाईलैंड।
देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय जिसका नाम था गोविंद बल्लभ पंत, जो कि उत्तर प्रदेश के पहला मुख्यमंत्री, देश के गृह मंत्री भी रह चुके थे। तत्कालिक उत्तर प्रदेश वर्तमान उत्तराखंड पंत नगर में गोविंद बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय के नाम से स्थापित हुआ था। 1960 ईस्वी में भारत का यह पहला कृषि विश्वविद्यालय था, जबकि अंग्रेजों के काल में सबसे पहले बिहार के समस्तीपुर के पूसा में राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना किया गया। 1934 का जब भूकंप आया तो उसका मुख्यालय पूसा समस्तीपुर की जगह नई दिल्ली में स्थानांतरित की गई, जो आज भी नई दिल्ली में ही स्थापित है। बिहार का पहला कृषि विश्वविद्यालय जो विधिवत तौर पर सरकारी अधिनियम के द्वारा खोला गया वो है 2010 ईस्वी में बिहार का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना सबौर भागलपुर में किया गया, तो 2010 ईस्वी में। भारत का है 1960 तत्कालिक उत्तर प्रदेश और वर्तमान उत्तराखंड में अवस्थित है। भारत का पहला जीव अभ्या जीव आरक्षण क्षेत्र बायोस्फीयर, यह तो भारत में जो है टोटल 18 बायोस्फीयर है और इस 18 में 9 को यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में, विश्व बायोस्फीयर की सूची में शामिल किया। सर्वप्रथम नीलगिरी को भारत सरकार के द्वारा उन्नीस सौ तिरासी में बायोस्फीयर के रूप में शामिल किया गया और 2000 में नीलगिरी को ही यूनेस्को ने भी अपने बायोस्फीयर की सूची में शामिल किया। तो भारत का जो सबसे पहला है नीलगिरी, जिसे भारत सरकार ने उन्नीस सौ तिरासी में और यूनेस्को ने वर्ष 2000 में इसे मान्यता दिया। तो नीलगिरी कहाँ है? तो नीलगिरी है तमिलनाडु के क्षेत्र में। मन्नार की खाड़ी भी जो तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच का है, वो भी महत्वपूर्ण बायोस्फीयर में है। कंचनजंगा सिक्किम के क्षेत्र में है, वो भी महत्वपूर्ण बायोस्फीयर के क्षेत्र में शामिल होता है। तो भारत का टोटल 18 है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो पड़ता है आपका राजस्थान के क्षेत्र में, राजस्थान के क्षेत्र में है। अंडमान निकोबार भारत का महत्वपूर्ण द्वीप है जो बंगाल की खाड़ी में अवस्थित है। राज्य का न्याय प्रशासन का सबसे निम्न न्याय प्रशासन, न्याय प्रशासन में सर्वो सबसे ऊपर होता है सर्वोच्च न्यायालय, उसके नीचे होता होता है हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के बाद हाई कोर्ट, फिर जिला में जो होती है सिविल कोर्ट। तो सिविल कोर्ट का सिविल कोर्ट का दो भाग होता है, एक को बोलते हैं सत्र न्यायालय सेशन कोर्ट और दूसरा को बोलते हैं व्यवहार न्यायालय सिविल कोर्ट। जहां सत्र न्यायालय में फौजदारी मुकदमा तो व्यवहार न्यायालय में दीवानी मुकदमा की सुनाई सुनवाई होती है। ग्राम पंचायत में एक मुखिया होता है जो प्रशासनिक काम का करता है और जो सरपंच होते हैं वो ग्राम कचहरी के प्रधान होते हैं, जहां पंचायत का जो ग्राम कचहरी होता है उसमें सरपंच न्याय के लिए काम करते हैं, जिनके लिए न्याय मित्र को बहाल की जाती है और सरपंच के द्वारा जो भी निर्णय अकेले नहीं बल्कि न्यूनतम पांच पंचों के साथ मिलकर जो निर्णय दी जाती है उस निर्णय को न्यायालय भी स्वीकार करता है। तो ग्राम पंचायत में ग्राम कचहरी जो होता है वह राज्य प्रशासन, न्याय प्रशासन की सबसे छोटी इकाई होती है। ग्राम पंचायत का ही एक भाग होता है ग्राम कचहरी, जिसका प्रधान होता है सरपंच, जहां कोई भी निर्णय एक सरपंच और न्यूनतम चार पंच मिलकर के उनके निर्णय के विरुद्ध वहां अपील भी की जा सकती है, इसमें सात पंच मिलकर के अपील की सुनवाई करते हैं। अंचलाधिकारी का कोर्ट, अंचलाधिकारी कोर्ट में भूमि से संबंधित, भू राजस्व से संबंधित, भूमि विवाद से संबंधित मुकदमा की सुनवाई अंचलाधिकारी के कोर्ट में होती है। तो वो केवल भू राजस्व, भूमि से जुड़ा हुआ एक खास क्षेत्र का अधिकार जो है अंचलाधिकारी के पास होता है। निम्नलिखित सूची में किसके अंतर्गत शिक्षा आती है? बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में शिक्षा को समवर्ती सूची में जोड़ा गया, जबकि मूल संविधान में शिक्षा राजसूची का विषय था। तो समवर्ती सूची में शिक्षा को बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में जोड़ा गया। संघ सूची जिसमें मूल संविधान में संतानवे लेकिन वर्तमान में सौ विषय है। राज सूची मूल संविधान में छियासठ वर्तमान में इकसठ विषय है। समवर्ती सूची मूल संविधान में सैंतालीस वर्तमान में बावन विषय है। संविधान की सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य के बीच शक्ति को तीन भागों में तीन सूची के अंतर्गत बांटा गया, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। स्थानीय सूची का विभाजन संविधान के दायरे में नहीं है, जबकि स्थानीय सूची के तहत जो पंचायती राज आता है, राज्य सरकार उसके लिए विधि का निर्माण कर सकती है। आंसर आपका होता है सी। कोलबोलिया लोक नृत्य अलग अलग राज्य का अलग अलग लोक नृत्य होता है। हर राज्य का लोक नृत्य, लोक संगीत, लोकगीत अलग अलग होता है। तो कोलबोलिया जो है राजस्थान के क्षेत्र का महत्वपूर्ण, राजस्थान के क्षेत्र का महत्वपूर्ण लोक नृत्य होता है, उसे नाम है कोलबोलिया, अर्थात आंसर हो जाता है। मध्य प्रदेश के क्षेत्र का जो महत्वपूर्ण लोक नृत्य है वो है फेफरिया, फेफरिया ये मध्य प्रदेश का महत्वपूर्ण लोक नृत्य होता है। राजस्थान के क्षेत्र का तो आपका आंसर हो गया। उड़ीसा के क्षेत्र का जो लोक नृत्य है उसमें है दलखई, और झारखंड के क्षेत्र का है सोहराई। तो अलग अलग राज्य का अलग अलग लोक नृत्य, लोक संगीत, फोक डांस होता है और इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन बारंबार पूछा जाता है। धूपगढ़ की पहाड़ी, धूपगढ़ की पहाड़ी जो है वो विंध्य पर्वत का हिस्सा पड़ता है। धूपगढ़ मध्य प्रदेश के सर्वोच्च शिखर पर्वत, शिखर का भी नाम है, जो विंध्य पर्वत और उससे सटा हुआ जो क्षेत्र है तो विंध्य पर्वत का ही महत्वपूर्ण भाग होता है। और यह वास्तव में देखा जाए तो विंध्य पर्वत का जहां पर सतपुड़ा पर्वत से मिलती है तो उसका हिस्सा हो जाता है। तो धूपगढ़ पहाड़ी पड़ता है मध्य प्रदेश के क्षेत्र में और इसका जो सर्वोच्च शिखर हो जाती है वह मध्य प्रदेश का सर्वोच्च शिखर है। मध्य प्रदेश का भी ये सर्वोच्च शिखर है, ये महादेव पर्वत, महादेव पर्वत जो कि वहां का स्थानीय पर्वत हो जाता है उसका भाग होता है। राजस्थान का सर्वोच्च पर्वत का जिसका नाम है गुरु शिखर, जो कि गुरु शिखर पर्वत अरावली पर्वत की सर्वोच्च चोटी का नाम हो जाता है। तो गुरु शिखर राजस्थान में और धूपगढ़ मध्य प्रदेश के क्षेत्र का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। चलिए साइंस है। एचडीएफसी बैंक की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई। भारत में जब नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू किया गया, जहां दिया गया कि 500 करोड़ की पूंजी से निजी क्षेत्र की बैंक की स्थापना की जा सकती है, तो उन्नीस सौ चौरानवे में ही एक्सिस बैंक, जिसे प्रारंभ में यूटीआई और 2006 में एक्सिस बैंक, आईसीआईसीआई बैंक की स्थापना, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई, एक्सिस बैंक तीनों बैंक की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया। तीनों प्राइवेट सेक्टर की, निजी सेक्टर की बैंक है, जिसमें सबसे बड़ा है आईसीआईसीआई बैंक, जिसका तो एचडीएफसी बैंक का मुख्यालय है नई दिल्ली, स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे। किस बैंक ने देश में किसान के लिए ई किसान धन ऐप इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से, मोबाइल के माध्यम से ही यह बहुआयामी किसानों को किसी फसल की क्या कीमत है, उसकी न्यूनतम मन और इसका नजदीकी मंडी कहाँ है, किस प्रकार का मौसम में परिवर्तन होने की संभावना है, मौसम में होने वाले बदलाव, मानसून के बारे में तमाम जानकारियां, अर्थात हर प्रकार से जानकारियां इस ऐप के माध्यम से किसान को प्राप्त होगी, जहां घर बैठे हुए अपने मोबाइल के माध्यम से वो कृषि कार्य से जुड़ा हुआ तमाम जानकारी को इकट्ठा कर सकता है, प्राप्त कर सकता है। साथ ही वहां पर किस प्रकार की मिट्टी है, कौन सी फसल किस मौसम के लिए उपयोगी है, अभी कौन सा फसल लगाया जा सकता है, ये तमाम जानकारियां उन्हें एचडीएफसी के द्वारा जो लॉन्च किया गया है ई किसान धन ऐप, उसके माध्यम से ये सूचना उसे प्राप्त होती है। आईसीसी मैच की पहला अंतर्राष्ट्रीय पैनल में नियुक्त होने वाली भारत की जीएस लक्ष्मी, भारत की जीएस लक्ष्मी है, जबकि सभी के सभी जो है भारतीय महिला क्रिकेट से जुड़ी हुई है। कि जानवर को तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को अंतरिक्ष में भेजा गया। रूस का विमान का नाम था स्पुतनिक। तो स्पुतनिक विमान से यहाँ तारीख देखिए तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को वो लाइका नामक कुतिया थी, कुत्ता डॉग था, जिसे कि अंतरिक्ष में भेजा गया। तो अंतरिक्ष में जाने वाला ये पहला प्राणी स्पुतनिक नामक रूसी अंतरिक्ष यान था, उसके माध्यम से वैंकूवर वैंकूवर प्रक्षेपण यान से इसे भेजा गया था। तो ये रूस का, जिसका नाम था लाइका चंद्र एक्सरे, चंद्रा एक्सरे। भारत का सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, जो कि अमेरिकी मूल के, भारतीय भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक थे। मूल तो भारत के थे, सीवी रमन के भतीजा थे। कृष्ण छिद्र इन्होंने खोजा था ब्लैक होल। तो कृष्ण छिद्र की खोज के लिए इन्हें उन्नीस सौ तिरासी में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो इनके सम्मान में ही चंद्रा चंद्रशेखर, तो भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक सीवी रमन का भतीजा, जिन्होंने कृष्ण छिद्र की खोज किया, और इस खोज के लिए उन्नीस सौ तिरासी में उन्हें नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ। तो उनके सम्मान में ही, उनके नाम पर ही, उनके लिए ही सम्मान के तौर पर चंद्रा एक्सरे को नासा ने अमेरिका के द्वारा छोड़ा गया था। हमें अंतरिक्ष एजेंसी में फ्लैगशिप की श्रेणी दूरबीन को रखा गया, तो उनके सम्मान में तो नासा के द्वारा इसका प्रक्षेपण किया गया था। Safeguarding the global commons report प्रकाशित करता है सेफ गार्ड, अर्थात जहां मौसम की अनुकूलता के लिए सेफ गार्ड हो, पर्यावरण की संरक्षण के लिए हो, तो ग्लोबल कॉमन्स जो विश्व वैश्विक स्तर को प्रभावित करता है, तो वैसा उस कार्बन उत्सर्जन या जो भी जो हमारी ग्लोबल वार्मिंग को प्रभावित करता है, विश्व के जलवायु को प्रभावित करता है, तो उससे संबंधित जो प्रकाशित करता है, तो प्रकाशित करने वाला वैश्विक पर्यावरण सुविधा इसका प्रकाशन करता है। अब यहाँ पर देखिए जो आपके सामने अन्य विकल्प है, हरित जलवायु कोष, जिसकी स्थापना 2010 ईस्वी में किया गया था। साथ ही आपका आता है प्राकृतिक संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ, जो वायुमंडल और उसके महासागर के बारे में, वायुमंडल और महासागर के बारे में जानकारी प्राप्त करता है, और अंतर जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल इस संस्था को 2007 में शांति का नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हो चुका है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे में पृथ्वी सम्मेलन के बाद इसकी स्थापना की गई थी।
लूनेक्स, चलिए ये तो साइंस के क्षेत्र का है। मानस नदी, मानस नदी ये नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। मानस नदी भूटान की सबसे लंबी नदी है। भूटान के क्षेत्र से हिमालय से निकलने वाली भूटान की सबसे लंबी नदी है जो ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदी है। ब्रह्मपुत्रा एक अंतर्देशीय नदी जो चीन तथा तिब्बत से निकलते हुए भारत और बांग्लादेश में ये बंगाली खाड़ी में गिर जाती है। भारत का यह सबसे लंबी नदी भी है। सभी नदी का नाम जहां स्त्रीलिंग होता है ब्रह्मपुत्रा अपवाद है, जहां पुल्लिंग है गोदावरी। महाराष्ट्र से के नासिक क्षेत्र से त्रयंबक की पहाड़ी से निकल करके यह गिरती है बंगाल की खाड़ी में। प्राणहिता नदी इसकी मुख्य सहायक नदी में से एक है। कृष्णा ये महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से निकलती है और आंध्र प्रदेश में बंगाली खाड़ी में गिरती है। तुंगभद्रा इसकी महत्वपूर्ण सहायक नदी है। महानदी उड़ीसा के, उड़ीसा के क्षेत्र से निकलती है, सॉरी ये छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ से निकलती है, छत्तीसगढ़ सिंहवा से, छत्तीसगढ़ का सिंहवा से निकलती है और उड़ीसा में गिरती है, जहां पर पारादीप बंदरगाह बना हुआ है। इरावती नदी इसकी मुख्य सहायक नदी है। तो नदी की कई कई सहायक, एक से अधिक सहायक नदियां होती है। तो यहाँ आपके सामने सहायक नदी से जुड़ा हुआ प्रश्न था, तो चारों विकल्प आपके सामने दिया गया कि किसकी कौन सी सहायक नदी है। गंगा के दक्षिण से मिलने वाली नदी, दक्षिण से मिलने वाली जो नदी है उसमें सबसे महत्वपूर्ण नदी है सोन। अब यहां देखिए गंगा बेतवा यमुना की सहायक नदी है, चंबल यमुना की सहायक नदी है, केन यमुना की। तो यहां इस प्रकार का विकल्प है कि तीन नदी यमुना की नदी है और एकमात्र नदी यहां जो है जो गंगा की सीधे सहायक गंगा में आकर मिलती है, जबकि अन्य तीनों नदी यमुना में और फिर यमुना मिलती है इलाहाबाद में गंगा के पास। तो गंगा में मिलने वाली एकमात्र यहाँ नदी जो है आपके सामने सोन नदी है, जो मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड होते हुए बिहार में पटना जिला के पास मनेर में आकर गंगा में मिल जाती है। तो उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली भी सबसे महत्वपूर्ण नदी में से नदी आती है सोन नदी। उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन संक्रांति, ग्रीष्म का उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध अर्थात भारतीय क्षेत्र हो जाता है। तो उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन संक्रांति कब आती है? जब सूर्य कर्क रेखा पर 90 डिग्री का कोण बनाता हो। जब सूर्य कर्क रेखा पर साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश पर 90 डिग्री का कोण बनाता हो उसे ग्रीष्मकालीन संक्रांति कहते हैं। तो कब होता है? तो 21 जून की वो अवधि होती है जहां सूर्य कर्क रेखा पर होता है। इस दिन उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन लगभग 14 घंटे का दिन होता है, वो होती है महीना 21 जून। जबकि 21 मार्च की जो अवधि होती है जहां सूर्य भूमध्य रेखा पर 90 डिग्री का कोण बनाता है। इस दिन दोनों गोलार्ध में दिन और रात बराबर बराबर 12 घंटे का दिन और 12 घंटे का रात होता है। इसे बसंत विषुव के नाम से जाना जाता है। 21 मार्च और 23 सितंबर बसंत विषुव, जहां दोनों गोलार्ध में दिन और रात बराबर बराबर होता है। 21 जून और 22 दिसंबर, 21 जून को कर्क रेखा पर और 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर होता है, जहां क्रमशः उत्तरी और दक्षिण गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होती है। दुनिया का पहला देश जिसने मूंगों और समुद्री जीव बचाने के लिए रीफ टॉक्सिक सन क्रीम, चेहरे पर सुंदरता बढ़ाने के लिए सूरज का प्रकाश से चेहरा को कम प्रभावित हो उसके लिए जो क्रीम लगाया जाता है, जो क्रीम समुद्री जीव के लिए काफी नुकसानदायक होता है। समुद्री बीच पर जब लोग स्नान करते हैं तो उनके चेहरे पर लगा हुआ क्रीम जल के माध्यम से समुद्री जल में मिल जाती है और वहां जो विभिन्न प्रकार के जीव जंतु हैं उसके लिए वह काफी नुकसानदायक होता है। तो पलाऊ जो प्रशांत महासागर के तट पर अवस्थित एक द्वीप है, वहां ये रोक लगा दिया गया है, क्योंकि समुद्री बीच पर वहां बड़े पैमाने पर पर्यटक पहुंचते हैं, देश के लोग नागरिक घूमते हैं, जो उनके चेहरे पर लगा हुआ क्रीम समुद्री पर्यावरण के लिए काफी नुकसानदायक होता है। तो पलाऊ में इस प्रकार का रोक लगा दिया गया है। सबसे गहरा मेरियाना ट्रंच, मेरियाना ट्रंच कहाँ है? तो फिलीपींस तट पर, फिलीपींस तट पर मेरियाना ट्रंच पड़ता है, जो जिसकी गहराई है ग्यारह हजार बाईस मीटर था। हिमालय का एवरेस्ट को भी यदि यहाँ पर लाकर रख दें तो एवरेस्ट की ऊंचाई है आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर, तो एवरेस्ट से भी लगभग एक हजार मीटर पानी की ऊंचाई वहां ज्यादा है। तो वहां पर पहुंचने वाली जो पहली महिला रही वो अंतरिक्ष में भी भ्रमण की है और मेरियाना ट्रंच तक भी पहुंची है। मेरियाना ट्रंच पर लगभग डेढ़ घंटा वो बिताई है, जहां दोनों जगह जो है अंतरिक्ष और सागर के अंदर वायु का दबाव बहुत ही कम होता है, जीवन वहां काफी कष्टमय होती है। तो उस क्षेत्र में जो पहुंचने वाली पहली महिला है वो कैथरीन डी सुलिवन, जो अमेरिका की समुद्र वैज्ञानिक, नासा से जुड़े हुए महत्वपूर्ण वैज्ञानिक में से ये एक वैज्ञानिक रही। प्रथम भारी पानी संयंत्र, चलिए भारी पानी जिसका प्रयोग जो है सो किया जाता है नाभिकीय क्षेत्र में, तो ये आपका नांगल, नांगल। इसके अलावा भारत में भी बड़ौदा से लेकर के कई जगह प्रथम ये पानी के इसका उपयोग की जाती है, जिसका उपयोग तूतीकोरन अर्थात तूतीकोरन हो जाता है आपका तमिलनाडु में, बड़ौदा, हजारा अर्थात गुजरात में, कोटा महाराष्ट्र, कोटा गुजरात में, तो कई जगह अभी भारी पानी का संयंत्र। लेकिन पहला जो था वो था नांगल में।
जॉर्ज साइमन ओहो, चलिए तो साइंस का क्वेश्चन है, प्रसिद्ध ओम का नियम। ओम का नियम से जुड़े हुए जो वैज्ञानिक हैं वो जर्मनी के, ऐसे साइंस वाले सर इसके बारे में आपको बताएंगे ओम का नियम वास्तव में है क्या। निषेचन साइंस। सौरमंडल के ग्रहों में, में सौरमंडल में ग्रहों के क्रम में मंगल और शनि के बीच कौन सा ग्रह आता है? अब देखिए सौरमंडल के क्रम में क्या आप पढ़ते हैं, सबसे पहले बुध, बुध के बाद शुक्र, शुक्र के बाद पृथ्वी, पृथ्वी के बाद मंगल, मंगल के बाद शनि, शनि के बाद सॉरी मंगल के बाद बृहस्पति, बृहस्पति के बाद शनि, शनि के बाद अरुण, अरुण के बाद वरुण आता है। प्रश्न पूछता है मंगल और शनि के बीच, देखिए मंगल और शनि के बीच कौन सा है, तो मंगल और शनि के बीच है बृहस्पति। सूर्य के पहला में पहला क्रम पर बुध होता है और सातवां नंबर पर अरुण आता है। इसके पश्चात जो है दूसरा नंबर पर शुक्र आता है, पांचवा नंबर पर बृहस्पति आता है। तो सभी का क्रम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण ये क्रम में होता है। चलिए अब देखिए सबसे कम उष्मा वाला भूरे कोयला जो होता है उसमें एंथ्रासाइट कोयला में लगभग 90% से अधिक, 90% से अधिक कार्बन का अंश पाया जाता है, जो सबसे बेहतरीन कोयला होता है। बिटुमिनस में 60% से अधिक कार्बन पाया जाता है। लिग्नाइट में 40% से अधिक कार्बन और पीट में 40% से कम कार्बन पाया जाता है। तो सबसे बेहतर कोयला एंथ्रासाइट होता है। अपेक्षाकृत कम उष्मा वाली सामग्री जो न्यूनतम से भूरे रंग की कोयला, भूरे रंग की कोयला होती है लिग्नाइट, जो भूरे रंग की कोयला होती है। भारत में लिग्नाइट प्रचुर मात्रा में है। ऐसे सबसे ज्यादा लिग्नाइट कोयला जो है वो कहाँ है? सबसे ज्यादा लिग्नाइट कोयला चीन में है। भारत के क्षेत्र में तमिलनाडु के क्षेत्र में नील ये लिग्नाइट कोयला, जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में भी ये कोयला प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो अच्छा कोटि का कोयला नहीं माना जाता है। डीआरडीओ ने हाल ही में किस आर्टिलरी मिसाइल सिस्टम उड़ीसा के चांदीपुर, ध्यान रखना है कि मिसाइल का जब भी परीक्षण होता है तो उड़ीसा का चांदीपुर रेंज से ही उसकी परीक्षण की जाती है, जिसका नाम रखा गया है एपीजे अब्दुल अब्दुल कलाम प्रक्षेपण केंद्र से ही प्रक्षेपण किया जाता है। पिनाक मार्क टू का, पिनाक मार्क थ्री अभी बना ही नहीं है, तो पिनाक मार्क टू का प्रक्षेपण किया गया है। यह एक बहुनाल रॉकेट है जहां एक ही साथ चवालीस सेकेंड में तकरीबन बारह क्षेत्र में अलग-अलग मिसाइल का प्रक्षेपण यह कर सकता है, जिसकी दूरी होती है, ये मार्क वन का है क्षमता चालीस किलोमीटर का रेंज है, और मार्क टू की जो क्षमता होती है वो पैंसठ किलोमीटर के रेंज में वो दुश्मन के विभिन्न प्रकार के केंद्र को उसके हथियार का विनाश कर सकता है, जिसका निशाना काफी अचूक होता है। लद्दाख का प्रथम, लद्दाख का जो प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर है वर्तमान में भी वही है, राधा कृष्ण माथुर। जम्मू कश्मीर का प्रथम बने थे गिरीश चंद्र मुर्मू, जो वर्तमान में नियंत्रक महालेखा परीक्षक हैं। सत्यपाल मलिक जम्मू कश्मीर का अनुच्छेद तीन सौ सत्तर जिस वक्त हटाया गया उस वक्त वहां के राज्यपाल सत्यपाल मलिक थे, और सत्यपाल मलिक के जो सलाहकार थे वो एन एन बोहरा थे। तो सत्यपाल मलिक वर्तमान में ये मेघालय के राज्यपाल हैं। गिरीश चंद्र मुर्मू वर्तमान में सीएजी हैं, और अभी भी लद्दाख का जो लेफ्टिनेंट गवर्नर अर्थात उपराज्यपाल हैं वो रा, राधा कृष्ण माथुर हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर को राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त की जाती है। राष्ट्रपति इन्हें नियुक्त करते हैं जिनका कार्यकाल सामान्यतः पांच वर्ष का होता है। रानी झांसी समुद्री नेशनल पार्क, देखिए समुद्र ही सागर के क्षेत्र में नेशनल पार्क होगा, यह राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है। अब देखिए असम का सागर का तट है नहीं, उत्तर प्रदेश में सागर तट है नहीं, मध्य प्रदेश में सागर तट है नहीं। तो यदि इस प्रश्न का एक्यूरेसी के साथ उत्तर नहीं भी जानते हो तो भी प्रश्न और विकल्प के बीच जब हम संबंध को स्थापित करते हैं तो आप पाते हैं कि उत्तर जब एक्यूरेसी के साथ कभी गलत उत्तर हो नहीं सकता है। उत्तर जब भी देखिए आएगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह सागर के क्षेत्र का नेशनल पार्क है, सागर तट का क्षेत्र है, जबकि अन्य तीनों विकल्प का सागर तट है ही नहीं। रासायनिक तत्व सारणी, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, दिवस से जुड़ा हुआ क्वेश्चन सिर्फ यहां आपका भारत में किसी प्रकार का जब एग्जाम होती है तो दिवस से जुड़ा हुआ क्वेश्चन उसमें बारंबार पूछा जाता है। तो दिवस से जुड़ा हुआ क्वेश्चन में आपके सामने पहला देखिए दिवस दिया गया है, वो है सात मई। तो सात मई को मनाते हैं विश्व नर्स दिवस।
विश्व नर्स दिवस मनाया जाता है सात मई को। आपके सामने चार मई है तो प्रेस स्वतंत्रता दिवस चार मई प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। और आठ मई विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, जबकि पांच मई कोई महत्वपूर्ण दिवस में शामिल है नहीं। निम्नलिखित फसलों में कौन नकदी फसल, नकदी फसल जो फसल मूलतः व्यापार के दृष्टिकोण से, जो जिस फसल की राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बेहतर मांग हो, जो व्यापार के दृष्टिकोण से उत्पादन किया जाता हो। अब ठीक है, धान उत्पादन करते हैं, गेहूं उत्पादन करते हैं, उसको भी बेचते हैं जब आपके पास एक्स्ट्रा हो, लेकिन धान और गेहूं का मूल उद्देश्य होता है भोजन के लिए। लेकिन जब आप जूट उत्पादन करते हैं अखाद्य फसल है, कपास का उत्पादन करते हैं अखाद्य फसल है, गन्ना खाद्य है, खाद्य उस गन्ना का प्रयोग करते हैं, गन्ना का रस पीते हैं, लेकिन गन्ना का जब उत्पादन करते हैं तो मूल उद्देश्य होता है उसको बेचना ताकि चीनी का निर्माण हो। तो गन्ना क्या होता है, एक नकदी फसल है। मूंगफली, ठीक है, मूंगफली उत्पादन करते हैं, उसका भोजन भी करते हैं, चलिए बाजार में खरीद के भी मूंगफली खाते हैं, लेकिन मूंगफली का मूल उद्देश्य होता है व्यवसाय करना। लेकिन ज्वार, ज्वार बाजरा ये मोटे अनाज के दायरे में आता है, जो महाराष्ट्र के क्षेत्र में, गुजरात के क्षेत्र में, राजस्थान के क्षेत्र में खाद्यान्न फसल के रूप में प्रयोग में लाते हैं। बिहार वगैरह में जो है पशु चारा के रूप में इसे प्रयोग में लाते हैं। तो यहाँ पर कहता है नकदी फसल नहीं है तो जूट, मूंगफली, गन्ना नकदी फसल है, जबकि ज्वार जो है वह खाद्यान्न का फसल है। किस देश में आर्कटिक जलवायु परिवर्तन निगरानी के लिए आर्कटिक एम उपग्रह, रूस ने आर्कटिक एम उपग्रह छोड़ा है ताकि जल विज्ञान, जल विज्ञान के बारे में और वायुमंडल पर उसका प्रभाव क्या पड़ता है उसके बारे में सही और सटीकता के साथ। ऐसे भी देखिए आर्कटिक उत्तरी ध्रुव साइबेरिया उत्तरी ध्रुव के निकट पड़ता है, रूस उत्तरी ध्रुव के जलवायु से प्रभावित होने वाला निकटतम राष्ट्र में से एक राष्ट्र है। विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी global gender gap report, global gender gap अर्थात स्त्री और पुरुष के साथ कितनी समानता, कितनी असमानता का दौर है, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, रोजगार के क्षेत्र में हो, उसकी स्वतंत्रता के क्षेत्र में हो। तो शिक्षा के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में, स्वतंत्रता के क्षेत्र को आधार बनाकर इसके साथ ही राजनीति, इसमें चौथा जो होती है वह होती है राजनीति में महिलाओं की कितना भागीदारी है। तो शिक्षा, रोजगार, स्वतंत्रता राजनीति को आधार बनाकर स्त्री और पुरुष में कितनी समानता है इसके बारे में आंकड़ा जारी की जाती है। पहला नंबर पर जो देश आता है वो आइसलैंड है, जहां स्त्री और पुरुष के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं है, दोनों मुक्त रूप से अपने अपने क्षेत्र का चयन करने के लिए। लेकिन भारत जैसे देशों में अभी भी देखिए महिला साक्षरता में देखिए महिला साक्षरता कम रहती है। आप स्कूल कॉलेज में जाएं तो पुरुष लड़के की तुलना में लड़की की संख्या वहां कम पाई जाती है। किसी ऑफिस में पहुंचे, राजनीति के क्षेत्र में आए तो वहां पर हर जगह महिलाओं की संख्या कम है। तो भारत का स्थान 140 दिया गया है। भारत का स्थान विश्व में काफी पीछे पिछला पिछड़ा राष्ट्र के श्रेणी में भारत का स्थान शामिल होता है। इसमें 156 देश है, तो 156 देश में भारत का स्थान 140वां है। कोरोना काल में इसमें स्थिति और भी कमजोर हुई है, जबकि 2020 में भारत का स्थान जो था 112वां था, लेकिन कोरोना संकट के काल में महिलाओं का रोजगार सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है। ई गवर्नेंस संरचना मजबूत करें, लोक निर्माण पर के लिए मोबाइल को हमा ऐप हमारी सड़क तामीर तरक्की। अब देखिए तामीर ये क्या है, उर्दू शब्द से जुड़ा होता है, हमारी सड़क। अब आप देखते हैं, चलिए यहाँ विकल्प देखें तो हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़ जो केंद्र शासित प्रदेश है, वहां सड़कों का जाल है, पूरी तरह व्यवस्थित बसाया गया शहर, तो ये विकल्प होगा नहीं। तामीर देखिए उर्दू से मिला जुला शब्द है, तो उर्दू से जुड़ा हुआ देखिए राज कौन होता है, जम्मू और कश्मीर। लद्दाख बौद्ध बहुल क्षेत्र है, हिमाचल प्रदेश हिंदू बहुल क्षेत्र है। तो शब्द से भी करंट अफेयर्स का प्रश्न भी ऐसा है कि थोड़ा सा यदि बौद्धिकता का परिचय दें, थोड़ी सी आप जो है अपनी आईक्यू का प्रयोग करें तो बड़े आराम से आप जो है सो कई ऐसे प्रश्न होंगे जिसका उत्तर आप करंट अफेयर्स में भी अपनी बौद्धिकता के बल पर दे सकते हैं, यदि उस प्रश्न का एक्यूरेट जानकारी नहीं हो तो भी। नशा मुक्त ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है बिहार की वह लड़की जो कोरोना संकट के काल में हरियाणा से अपने पिता जो रोगी थे साइकिल पर लेकर के वह उस विषम परिस्थिति को जूझते हुए साइकिल पर अपने पिता को हरियाणा से लेकर के बिहार के दरभंगा तक पहुंची थी। उस लड़की जिसे साइकिल गर्ल के नाम से भी जाना गया, उसे बिहार सरकार ने सम्मानित करते हुए कि अपनी पिता, वृद्ध पिता, रोगी पिता के सम्मान के लिए उसको पूरी तरह सुरक्षित यात्रा करते हुए साइकिल से लेकर हरियाणा से बिहार के दरभंगा तक पहुंची थी, तो वो थी ज्योति कुमारी, जिन्हें साइकिल गर्ल के नाम से भी जाना गया।
सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो में वृद्धि की जाती है। सीआरआर क्या है? प्रत्येक कॉमर्शियल बैंक, प्रत्येक कॉमर्शियल बैंक आरबीआई के द्वारा निर्धारित, आरबीआई के द्वारा निर्धारित वह दर या वह भाग, वह प्रतिशत जो नगद रूप में, कैश रूप में अपनी कुल जमा का, अपनी कुल डिपॉजिट का आरबीआई के पास नगद रूप में जमा रखता है। अर्थात प्रत्येक बैंक अपना एक न्यूनतम राशि आरबीआई के दिशा निर्देश में आरबीआई के पास नगद रूप में, कैश रूप में जमा रखता है। अब कहता है उसकी दर में वृद्धि कर दिया गया, अर्थात दर साढ़े तीन प्रतिशत को बढ़ाकर चार परसेंट कर दिया गया। तो हाफ प्रतिशत बराबर जो होता है वो लगभग चालीस हजार करोड़ हो जाती है। हाफ प्रतिशत होता है चालीस हजार करोड़ के बराबर। तो बैंक के पास जो पैसा है वो जनता का पैसा है, आम नागरिक का पैसा है, मार्केट का पैसा है। तो मार्केट का पैसा आरबीआई के पास जमा हो गया, अर्थात बैंक को कर्ज देने की क्षमता घट गई। बैंक के पास चालीस हजार करोड़ रुपया कम गया तो बैंक को ऋण देने की क्षमता क्या हो गई, घट गई। सीआरआर बढ़ा तो ऋण देने की क्षमता घट गई, सीआरआर कम जाएगा तो ऋण देने की क्षमता बढ़ जाएगी। तो सरकार को, क्योंकि ऋण सरकार को नहीं देना है, ऋण देना है बैंक को, यहां सरकार का संबंध नहीं है। अर्थव्यवस्था में मौद्रिक तरलता की कमी आती है, कमी आ जाएगी, सही है, क्योंकि बैंक के पास जो पैसा है बाजार का पैसा है, अर्थव्यवस्था का पैसा है, मार्केट का पैसा है, और वो मार्केट का पैसा सीधे चला गया आरबीआई के पास जमा हो गया, तो तरलता अर्थात मुद्रा को सबसे तरल वस्तु, तरल धातु माना गया है, तो मुद्रा जो है सो बाजार में घट जाएगी। देश में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश, तो भारतीय नागरिक से विदेशी मुद्रा का कोई संबंध नहीं है। विदेशी प्रत्यक्ष निवेश एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, देश की संसाधनों में वह विदेशी कंपनी उत्पादन की प्रक्रिया में भाग लेता है, तो सीआरआर से इसका कोई संबंध नहीं है। वांछित में ऋण प्रवाह, ऋण देने की क्षमता घटेगी, बढ़ेगी नहीं। देखिए विकल्प, तो यदि प्रश्न का कंसेप्ट है, इकोनॉमिकल टर्म को समझते हैं, तो ऐसे प्रश्न को बड़े आसानी से आप हल कर सकते हैं। और यदि विद्यार्थी लगता है कि मैं आपके कंसेप्ट को बनाने में कहीं न कहीं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर भूमिका निभा रहा हूं, तो आप यकीनन तौर पर लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। और यदि लगता है कि मैं आपके ज्ञान का बढ़ाने में कहीं न कहीं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर सहयोगी हूं, तो मैं आपको ये सूचना देना है कि प्रत्येक दिन सोमवार से शुक्रवार तक संध्या के चार बजे से पांच बजे तक, संध्या का चार बजे से पांच बजे तक पैंतीस क्वेश्चन का सेट, पैंतीस क्वेश्चन जिसमें history, polity, economic, geography, current affairs, static GK अर्थात रेलवे, एसएससी, बीपीएससी, ये क्वेश्चन को आधार बनाकर आप आने वाला समय बीपीएससी का एग्जाम का है, बिहार पुलिस सत्ताईस तारीख को है, तो यदि उसमें तैयारी आप करना चाहते हैं, मार्च मार्च महीना में भी मद्य निषेध से जुड़ा हुआ एग्जाम है, तो यदि उसकी बेहतर तैयारी करना चाहते हैं, मुकम्मल तैयारी, तो उससे जुड़ करके आप लाभ उठाएं, क्योंकि जब आप हमसे जुड़ते हैं तो आप एक साथ एक क्वेश्चन नहीं बल्कि पांच से सात क्वेश्चन तक, न्यूनतम तीन से सात क्वेश्चन तक आपको हल करने की क्षमता आप में आ जाती है। तो अब उसका लाभ उठाएं, चार बजे से पांच बजे तक उसके ऐप से जुड़े, बस न्यूनतम निवेश और अधिकतम रिटर्न को आप प्राप्त करें। प्रश्न संख्या आपके सामने अड़तालीस है। तो शकुंतला हरि हरिके सिंह समुद्री क्षेत्र में जो उत्पाद है, तो समुद्री उत्पाद से कैसे अपनी पोषकता, पोषक तत्व को प्राप्त कर सकते हैं, कैसे अपनी भोजन की समस्या, खाद्यान्न समस्या से मुक्ति पा सकते हैं, तो समुद्री विज्ञान के क्षेत्र में प्रकृति ने इतना पहले से ही दे चुका है, उसके माध्यम से हम अपनी कई खाद्यान्न संबंधी समस्या के निपटारा कर सकते हैं। तो उसके रिसर्च के लिए इन्हें विश्व खाद्य पुरस्कार प्राप्त हुआ है, जो एशिया की पहली महिला है। Thomas cup, Thomas cup badminton से जुड़ा हुआ है। थॉमस कप और उबेर कप बैडमिंटन का दो ये विश्व कप के नाम से भी जाना जाता है। थॉमस कप जहां पुरुष का, उबेर कप महिला का है। क्रिकेट से जुड़ा हुआ रणजी ट्रॉफी से लेकर के फुटबॉल में चलिए अंतर्राष्ट्रीय फीफा कप, यूरो कप इत्यादि होता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना के लिए उन्नीस सौ इकसठ में ज्ञानपीठ नामक संस्था की स्थापना किया गया और उन्नीस सौ पैंसठ से ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला ये सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है, सबसे बड़ा पुरस्कार है। बाईस भाषा जो बाईस भाषा जो कि आठवीं अनुसूची में शामिल है, इसके अलावा राजस्थानी और अंग्रेजी चौबीस भाषा में से जो सर्वश्रेष्ठ पुस्तक होती है दस वर्ष तक, जिसमें उस भाषा में जो काम किए हैं वैसे लेखक को ज्ञानपीठ पुरस्कार हर वर्ष दिया जाता है। पहली बार मलयालम लेखक लेखक जी शंकर कुरूप को यह पुरस्कार हिंदी के क्षेत्र में पहला पुरस्कार मिला था, जिसे सुकुमार कवि के नाम से भी जाना जाता है। सुमित्रा नंदन पंत को यह पहला पुरस्कार प्राप्त हुआ था, जो हिंदी के क्षेत्र से जुड़े हुए थे। बौने ग्रह, बौना ग्रह प्लूटो को दो हज़ार छह से प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से अलग कर दिया गया है, उसे बौना ग्रह कहते हैं। तो प्लूटो की ग्रह की संख्या पांच हो जाती है, तो पांच ग्रह है प्लूटो का उपग्रह, प्लूटो का पांच चंद्रमा है। बुध और शुक्र का एक भी उपग्रह नहीं है। मंगल का डिमाश और फेबोस दो, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चांद चांद्रमा है, जहां शनि का सबसे ज्यादा बेरासी, बृहस्पति को संकेत नंबर पर 79 उपग्रह है।
परमाणु खनिज रसायन शोधकर्ता ने कहा, अनुमानित लिथियम, लिथियम क्या होता है, जो मोबाइल का जो बैटरी है उसमें लिथियम का प्रयोग होता है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो बनता है उसमें लिथियम का, तो वर्तमान समय में इस दूरसंचार की क्रांति के क्षेत्र में लिथियम एक महत्वपूर्ण प्रोडक्ट बनता जा रहा है। आज घर घर में मोबाइल है, हाथ हाथ में मोबाइल है, तो मोबाइल की बैटरी बनाने में लिथियम का प्रयोग किया जाता है। तो लिथियम का जो भंडार अभी आपको भारत के क्षेत्र में हाल ही में प्राप्त हुआ है वो कर्नाटका का मंडया में प्राप्त हुआ है। अखिल भारतीय शतरंज महासंघ, शतरंज जिसकी खेल का जन्म जन्मभूमि भारत है, हड़प्पा काल में शतरंज की खेल की शुरुआत हो गई थी। लोथल से शतरंज बोर्ड की भी प्राप्ति हो चुकी है। तो शतरंज बोर्ड की स्थापना जो है उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय शतरंज महासंघ की स्थापना किया गया था, जिसके वर्तमान अध्यक्ष संजय कपूर को चुना गया है। कोरोना वायरस महामारी के लिए, कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए आलोचना के चलते प्रधानमंत्री जो इटली के थे, इटली के प्रधान, क्योंकि इटली में बड़ी पैमाने पर लोगों की कोरोना वायरस के कारण मृत्यु हुई थी, वहां अव्यवस्था का दौर चला था, जिसके कारण आलोचना हुई और वहां के राष्ट्रपति को त्याग पत्र देना पड़ा। अमेरिका में बाइडेन प्रशासन ने भारतवंशी, अब यहां पर देखिए तमाम बाइडेन प्रशासन में किसी न किसी पद पर जो चार विकल्प है तो हर एक बाइडेन प्रशासन से ही जुड़ा हुआ है। ये सभी भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं और उन्हें महत्वपूर्ण पद सौंपा गया है। तो यहां दिया गया विकल्प को देखें तो ये तारक शाह जो हैं उन्हें चीफ ऑफ स्टाफ बनाया गया है। इसके अलावा तान्या दास, तान्या दास को बनाया गया है office of science, office of science का चीफ, ऑफिस ऑफ साइंस का चीफ बनाया गया है तान्या दास को। नारायण सुब्रमण्यम, नारायण सुब्रमण्यम को बनाया गया है विधिक सलाहकार, नारायण सुब्रमण्यम को बनाया गया है विधिक सलाहकार। और सूची तलाती को बनाया गया है ऑफिस ऑफ फॉसिल, ये फॉसिल थे, फॉसिल विभाग का ये अध्यक्ष बनाए गए हैं। तो तमाम भारतीय मूल के हैं और जो बाइडेन के प्रशासन में चारों को महत्वपूर्ण भूमिका दी गई है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा कहाँ है? मध्य प्रदेश में। दलदली हिरन की दुर्लभ हिरन, बरहसिंघा को भी हिरन के नाम से जाना जाता है। काला हिरन के लिए राजस्थान, काला हिरन के लिए राजस्थान का सरिस्का, राजस्थान का सरिस्का काला हिरन के लिए जाना जाता है, जहां उसकी पूजा भी की जाती है। चिंकारा के लिए राजस्थान का सरिस्का ही है। नीलगाय देखिए भारत के हर क्षेत्र में, गांव-गांव तक, बिहार के गांव-गांव तक फैला हुआ है। तो बारहसिंघा जो लगभग विलुप्त प्राय एक प्राणी होता जा रहा है, उसके सींग में कई छोटे-छोटे अन्य उपभेद, अन्य सींग जो है सो निकला, शाखा की तरह निकला करता था। इसको लोग बड़े पैमाने पर शिकार किए। प्रारंभ प्राचीन काल में हैंगर या के रूप में भी इसके सींग का प्रयोग किया जाता था। नकदी अनुपात जमा, यदि नकदी जमा अनुपात, फिर देखिए नकदी जमा अनुपात क्या हो गया, सी आर आर फिर हो गया। में अनुपात घटता है तो कर्ज का निर्माण, तो सी आर आर की दर घटाया भी आपको बतला चुके थे। कैश रिजर्व रेशियो की मात्रा में कमी कर दी गई तो बैंक के पास नगद मात्रा बढ़ गया, नगद मात्रा बढ़ गया तो ऋण देने की क्षमता क्या होगी, ऋण देने की क्षमता बढ़ जाएगी। ये अभी चंद मिनट पहले आपके क्वेश्चन में बतलाया गया था। गंगा की सहायक नदी जो नीचे वर्णित है कौन उत्तर की ओर प्रवाहित होती है, उत्तर की ओर, अर्थात दक्षिण से उत्तर मिलकर गंगा में जाती है। तो जो नदी बिहार के, यहाँ देखिए सभी नदी बिहार का है, तो जो नदी दक्षिण बिहार की नदी गंगा में मिलती है उसकी दिशा उत्तर होगी, जो उत्तर बिहार की नदी है गंगा में मिलती है उसकी दिशा दक्षिण होगी। अब यहाँ देखिए कोसी नदी खगड़िया में मिलती है जो कि उत्तर बिहार के क्षेत्र में है, घाघरा छपरा मिलती है उत्तर बिहार के क्षेत्र में, गंडक सोनपुर उत्तर बिहार, सोन नदी पटना जिला में मिलती है मनेर के पास, सोन नदी अमरकंटक मध्य प्रदेश से निकलती है और झारखंड, उत्तर प्रदेश झारखंड होते हुए बिहार में गंगा में मिल जाती है। तो आंसर आपका बच्चे को तनाव के शारीरिक विकास, स्वस्थ शरीर स्वस्थ दिमाग। दिल्ली में जिस प्रकार से कोरोना काल में स्कूल को बंद रखा गया, जिससे बच्चे की बौद्धिकता प्रभावित हुई, तो बच्चे को स्वस्थ भी रखा जाए और उसका शिक्षा भी प्रभावित न हो, शिक्षा के स्तर पर भी आगे बढ़े, तो दिल्ली की सरकार के द्वारा कोरोना काल में स्कूल बंदी के दरमियान बच्चे के स्वास्थ्य के लिए, बच्चे को पढ़ाने के लिए इसकी शुरुआत किया गया, ऐप लाया गया, जहां सप्ताह में हर प्रत्येक सप्ताह में एक ऐसा वीडियो डाला जाता था जो बच्चे को मोटिवेट करे। तो बच्चे को मोटिवेट करने के लिए ये डाला गया। तो आपका जो था वो प्रत्येक मंगलवार को, प्रत्येक मंगलवार को वह सरकार के द्वारा तैयार होती थी और बुधवार को वह विद्यार्थी के मोबाइल ऐप पर जाता था, जिससे कि विद्यार्थी अपने आप को तरोताजा रख सके।
सिंगापुर अखबार ने एशियन ऑफ द ईयर चुना आदार पूनावाला को, जो विश्व के सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा वैक्सीन के निर्माता है, पूरे विश्व का सबसे बड़ा को, कोवे, कोवो, कोविशील्ड, कोविशील्ड नामक जो दवा थी आपका कोरोना संकट के निपटारा के लिए, कोरोना पर प्रभावी नियंत्रण के लिए इसी संस्था के द्वारा बनाया गया था। तो पूना इनका इस संस्थान का मुख्यालय है, सीरम के नाम से इनकी जो संस्था है, तो सीरम के ये हेड हैं, इन्हें ही आदार पूना पूनावाला को एशिया का सबसे बेहतरीन या सबसे प्रसिद्ध, सबसे चर्चित व्यक्ति के रूप में इनकी पहचान की गई। हरियाणा के साथ अपनी राज्य की सीमा को साझा करता हो, तो हरियाणा के साथ सीमा साझा करने वाला जो राज्य में आता है उसमें मध्य प्रदेश की सीमा हरियाणा से नहीं मिलती है। मध्य प्रदेश की सीमा हरियाणा से नहीं मिलती है, तो मध्य प्रदेश की सीमा इन राज्यों के अलावा पंजाब से मिलती है, और हरियाणा की सीमा पंजाब के अलावा उत्तरां-, उत्तरांचल, उत्तरांचल से मिलती है। अर्थात उत्तर प्रदेश, उत्तरांचल, पंजाब, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश से हरियाणा की सीमा मिलती है। स्पेस एक्स, स्पेस एक्स के द्वारा एक सौ तैंतालीस, एक सौ तैंतालीस विमान एक साथ लॉन्च किया गया, एक ही यान से एक साथ 143 को लॉन्च किया गया, जो अब तक का एक रिकॉर्ड है। An era of darkness Shashi Tharoor के द्वारा लिखा गया पुस्तक है, जिस पुस्तक के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार, इन्हें इस पुस्तक के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त 2020 में प्राप्त हो चुका है। ये कांग्रेस के सांसद, महत्वपूर्ण डिप्लोमेट, जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि के तौर पर काम कर चुके हैं, केरला से वर्तमान कांग्रेस के सांसद हैं और एक बेहतरीन लेखक के रूप में भी अपनी पहचान बनाए, जिसे साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। काकोरी षड्यंत्र कब हुआ था? तो 9 अगस्त 1925 को काकोरी रेल डकैती को अंजाम दिया गया और इस रेल डकैती के आरो-, आरोप में राम प्रसाद बिस्मिल, राम प्रसाद बिस्मिल, आशफाक उल्ला खां, आशफाक उल्ला खां, राजेंद्र लाहरी और रोशन लाल या रोशन दत्त को चार को फांसी 1927 ईस्वी में इन चारों को फांसी सजा दी गई थी। तो वो थे सभी के सभी जो थे वो हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी के सदस्य थे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी का गठन 1924 में चंद्रशेखर आजाद, सचिन सान्याल के द्वारा कानपुर में किया गया। सभी को फांसी 1927 में दी गई थी।
अम्ल वर्षा, पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों है? क्योंकि पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण शक्ति, गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण ही पृथ्वी पर वायुमंडल पाया जाता है। चंद्रमा पर वायुमंडल इसलिए नहीं है, वहां का गुरुत्वाकर्षण शक्ति पृथ्वी का वन बाई सिक्स है। ऐसे ये साइंस वाले सर भी आपको बेहतर तरीके से इसके बारे में बताएंगे। रेड शर्ट उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उनतीस में खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता था, इस आंदोलन के प्रणेता माने जाते हैं। इन्होंने खुदाई खिदमतगार, खुदाई खिदमतगार के नाम से एक संगठन बनाए। खुदाई खिदमतगार संगठन के लोग लाल वस्त्र पहनते थे। लाल वस्त्र इस्लाम धर्म में न्याय का प्रतीक है, तो इसलिए इनके द्वारा चलाया गया आंदोलन को ही लाल कुर्ती आंदोलन, रेड शर्ट आंदोलन के नाम से जाना गया। सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें भारत रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया, ये पहला व्यक्ति थे जो गैर भारतीय थे, भारत के विभाजन के विरोधी थे, लेकिन विभाजन के बाद ये अपना मूल गृह क्षेत्र बलूचिस्तान में ही रहना उचित समझे। तो ये थे आपके खान अब्दुल गफ्फार खान। मौलाना आजाद, जो कांग्रेस के सबसे बड़े मुस्लिम लीडर में से एक रहे, कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष और कांग्रेस का लगातार 1940 से 46 तक कंटिन्यू अध्यक्ष रहने वाले व्यक्ति थे। समुद्री गर्म एवं ठंडी धाराएं किसके कारण चलती है? तो गर्म एवं ठंडी धारा जो समुद्र क्षेत्र में प्रवाहित होती है तो प्रचलित हवा को प्रभावित करता है। पृथ्वी की घूर्णन गति, समुद्री जल के घनत्व में परिवर्तन, ये सभी के सभी विकल्प सही हैं। गर्म और ठंडी जलधारा जो दिशा बदलती है वो पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण वह अपने उत्तरी गोलार्ध में दाईं ओर, दक्षिण गोलार्ध में बाईं ओर वह मूव कर जाती है। मराठा साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक बालाजी विश्वनाथ को मराठा राज का द्वितीय संस्थापक कहते हैं। 1713 से लेकर 1720 ईस्वी तक ये मराठा के पेशवा, इन्हें प्रथम पेशवा के नाम से भी जाना जाता है। मराठा राज के प्रथम संस्थापक शिवाजी थे, प्रथम संस्थापक शिवाजी थे, जिनका जन्म 1627 ईस्वी में शिवनेर के दुर्ग में हुआ था और 1680 में महाराष्ट्र के रायगढ़ में इनकी मृत्यु हुई थी। छत्रपति शाहू शिवाजी के नाम से ये 1674 में इनका राज्याभिषेक वाराणसी का ब्राह्मण गंगा भट्ट के द्वारा किया गया था। बाजीराव बालाजी बाजीराव बालाजी बाजीराव के शासनकाल में ही सत्रह सौ इकसठ, सत्रह सौ इकसठ पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा गया, जिसमें मराठा साम्राज्य का पतन हुआ। बाजीराव प्रथम, बाजीराव प्रथम बालाजी विश्वनाथ के सुयोग्य पिता के सुयोग्य सुपुत्र थे, जो 1720 से लेकर 1740 ईस्वी तक मराठा पेशवा के रूप में काम किए और मराठा राज को उत्कर्ष पर पहुंचाए। इनका स्वप्न था कि मराठा ध्वज कृष्णा से अटक तक अर्थात हिमालय तक भग, भगवा ध्वज लहराए और अठारह में उन्होंने दिल्ली पर भी अधिकार कर लिया था। भारत में सिक्का, सिक्का का जो ढाला जाता है तो सिक्का ढाला जाता है बंबई में, कोलकाता में, हैदराबाद और नोएडा में। जहां सिक्का ढलता है उसे टकसाल के नाम से जाना जाता है। भारत में सिक्का ढालने का केंद्र जो है वह बंबई, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा में है। निम्नलिखित को पत्रिका में उसके संपादक का सही मिलान नहीं है। वंदे मातरम अरविंद घोष सही है। न्यू इंडिया बिपिन चंद्र पाल नहीं बल्कि न्यू इंडिया होती है एनी बिसेंट। एनी बिसेंट की जो पत्रिका है उसे न्यू इंडिया के नाम से जाना जाता है। तो न्यू इंडिया और कॉमन बिल के नाम से एनी बिसेंट पत्रिका का संपादन करती थी, जबकि अन्य तीनों आपका संध्या, युगांतर और वंदे मातरम तीनों क्रांतिकारी पत्रिका है, जहां क्रांतिकारी नेताओं के द्वारा इसका संपादन किया जाता था। बिपिन चंद्र पाल भी क्रांतिकारी लीडर थे और ये भी वंदे मातरम पत्रिका से जुड़े हुए थे। भारतीय संविधान किसकी गारंटी नहीं देता है? समता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18, अनुच्छेद 14 से 18 समानता का अधिकार भारतीय संविधान देता है। धार्मिक आजादी अनुच्छेद 25 से 28 तक भारतीय संविधान देता है। संवैधानिक उपचार का अधिकार अनुच्छेद 32, जबकि सभी के लिए अनुच्छेद 21 ए कहता है कि रात 6 से 14 वर्ष तक के बच्चे को निःशुल्क शिक्षा, तो सभी के लिए निःशुल्क शिक्षा नहीं है बल्कि 6 से 14 वर्ष तक के, तो अनुच्छेद 21 ए के शर्त को ये पूरा नहीं करता है, अर्थात आंसर आपका डी होता है। कौन सा उत्पादक संघ? कार्टेल। कार्टेल मतलब क्या होता है? कार्टेल मतलब होता है अल्प। कार्टेल का प्रयोग अल्प के लिए, कम के लिए कार्टेल का प्रयोग होता है। तो कार्टेल का प्रयोग कहां होगा? जहां कुछ लोगों का संगठन है, कुछ लोग हैं जो पूरे बाजार को प्रभावित कर रहे हैं, जिसे अल्पाधिकार का बाजार के नाम से भी जाना जाता है। तो अल्पाधिकार में ही कार्टेल शब्द का सीमित। अब यहां पर देखिए, जो वैसा देश का संगठन, वैसा उत्पाद जो कुछ देशों तक सीमित है और पूरे बाजार को वो कंट्रोल करने का प्रयास कर रहे हैं। अब देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ एक सौ तिरानवे देश का संगठन है, तो पूरे विश्व के लिए काम करता है। विश्व व्यापार संगठन एक सौ चौसठ देश, तो पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देने।
जहां बिना भौगोलिक, बिना राजनीतिक सीमा के मुक्त रूप से व्यापार हो उसके लिए काम करता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एक सौ नवासी देश, जहां व्यापार घाटा तो कुछ नहीं बल्कि व्यापार घाटा की दूर करने के लिए ऋण देता है। एसडीआर में ऋण की सुविधा ये समूचे विश्व के लिए है, जबकि पेट्रोलियम उत्पादक निर्यात संघ स्थापना 1960, सदस्य देशों की संख्या 13 है, ये जिसका मुख्यालय है ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना। ये पेट्रोलियम उत्पाद मात्र 13 देशों का संगठन है और पूरे विश्व के पेट्रोलियम की कीमत को यह निर्धारित करता है, पेट्रोलियम पदार्थ को नियंत्रित करता है। तो कुछ पूरे विश्व के पेट्रोलियम उत्पाद को कंट्रोल में लाने का काम करता है। तो आंसर आपका क्या होता है? तो आंसर ए, ए होता है। अल्पाधिकार, जहां उत्पादक की संख्या एक से अधिक लेकिन बहुत अधिक नहीं हो, जहां सबका एक ही प्रकार का प्रोडक्ट हो तो सब समूचे बाजार को कंट्रोल कर सकता है, यहां उसका उदाहरण ओपेक होता है। हिमालय के सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी, देखिए हिमालय के सबसे उत्तर में जो होता है उसे बोलते हैं ट्रांस हिमालय। ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय के बाद का जो क्षेत्र होता है वह है बृहत हिमालय। बृहत हिमालय के बाद का जो क्षेत्र है वो होता है लघु हिमालय। और लघु हिमालय के बाद का जो क्षेत्र है वो है शिवालिक हिमालय। ट्रांस हिमालय में ही काराकोरम, काराकोरम आता है। तो शिवालिक हिमालय, हिमालय का सबसे बाहरी भाग या हिमालय का सबसे नवीनतम, या तो हिमालय ही नवीनतम पर्वत है, लेकिन हिमालय में भी सबसे नवीनतम जो होता है वो शिवालिक भाग होती है। कुमायूं हिमालय का एक भाग होता है, प्रादेशिक विभाजन है, जहां सिंधु से सतलज तक पंजाब हिमालय और सतलज से काली नदी तक के जो बीच का होता है उसे कुमाऊं हिमालय के नाम से जानते हैं। तो हिमालय का विभाजन है सिंधु से सतलज, उसे बोलते हैं पंजाब हिमालय। सतलज से काली, सतलज से काली उसे बोलते हैं कुमाऊं हिमालय। काली से तिस्ता उसे बोलते हैं नेपाल हिमालय। तिस्ता से दिहांग उसे बोलते हैं असम हिमालय। तो हिमालय का प्रादेशिक विभाजन हो जाता है। राष्ट्रपति मंत्री परिषद के सदस्य को बर्खास्त कैसे कर सकते हैं? अनुच्छेद 74 के आधार पर राष्ट्रपति अपनी सलाह के लिए मंत्री परिषद का गठन करते हैं। मंत्री परिषद में किसे शामिल करना है, उनके पास किस विभाग का काम सौंपना है, यह निर्णय लेने का अधिकार लोकसभा, ये सॉरी, यह निर्णय लेने का अधिकार प्रधानमंत्री का होता है। प्रधानमंत्री का यह विशेषाधिकार है कि किसे मंत्रिमंडल में रखा जाए। तो राष्ट्रपति मंत्री परिषद के सदस्य को शपथ प्रधानमंत्री की सलाह पर, इस्तीफा भी प्रधानमंत्री की सलाह पर स्वीकार करेंगे, बर्खास्त भी प्रधानमंत्री की सलाह पर ही करेंगे। तो प्रधानमंत्री की सलाह पर अपनी स्वयं की इच्छा पर नहीं कर सकते हैं। अनुच्छेद चौहत्तर, प्रधानमंत्री की सलाह पर ही मंत्री परिषद के सदस्यों को, जबकि लोकसभा अध्यक्ष जिसका चुनाव अनुच्छेद तिरानवे के आधार पर जो होता है, तो लोकसभा के संचालन करने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। वातावरण का सबसे क्रियाशील परिस्थिति पारिस्थितिकी तंत्र, चलिए मृदा जल, वातावरण का सबसे क्रियाशील क्रियाशील पारिस्थितिकी तंत्र कौन होता है? जहां खारा जल और मीठा जल दोनों जल आपस में मिलता हो। खारा जल समुद्री क्षेत्र का हो गया, मीठा जल नदी के क्षेत्र का हो गया। तो जहां खारा और मीठा जल दोनों मिलता है, जहां दोनों प्रकार के जीव जंतु पादप अपनी उपयोगिता, अपना उत्पादन को बेहतर तरीके से अंजाम देते हैं, तो देखिए रेगिस्तान तो मरुस्थलीय क्षेत्र है जहां वर्षा होती नहीं है। जैव विविधता के लिए, पारिस्थितिकी तंत्र के लिए वर्षा का होना बेहद जरूरी है। खुला समुद्र, ओपन समुद्र, तो वहां की सिर्फ समुद्री जीव, समुद्री शैवाल, जबकि खारी एक्चुअली खारी क्या होता है? तो खारी कहते हैं जब सागर धरातल की ओर, स्थल की ओर धंसा हुआ हो, तो जहां स्थल और जल, जहां तीन ओर आपका स्थल है, बीच में जल है एक, तो उसको खारी कहते हैं। जहां जल और स्थल दोनों मिलता है तो स्पष्ट है कि वहां पर जैव विविधता उतना ही ज्यादा होगा। टुंड्रा जहां हिम क्षेत्र है, बर्फ हिमपात होती है, बर्फ से ढका हुआ है, तो शीत क्षेत्र में जैव विविधता कम पाई जाती है। मृदा जल के माध्यम से शीर्ष मृदा में अवमृदा के खनिज का स्थानांतरण, उसे प्रक्षालन लीचिंग कहते हैं। जब लगातार वर्षा होने से मृदा मिट्टी के क्षेत्र का जो खनिज तत्व होता है वो धीरे धीरे जमीन के अंदर या वह प्रवाहित हो जाती है। जैसे आप जो बोलते हैं लेटेराइट मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी से जब जीवाश्म का तत्व हट जाता है तो जीवाश्म रहित जो मिट्टी हो जाती है पौडजल मिट्टी के नाम से जाना जाता है, तो वो प्रक्षालन के नाम से जाना जाता है। ऐसे ये आपके साइंस वाले सर्विस को बता सकते हैं। ओम का नियम 2015 भारत द्वारा अंटार्कटिका में स्थापित अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? भारती। भारत में अंटार्कटिका के क्षेत्र में सबसे पहले दक्षिणी गंगोत्री दक्षिण गंगोत्री के नाम से उन्नीस सौ तिरासी में, उसके बाद मैत्री के नाम से 2012 में और भारती के नाम से 2015 में तीन अनुसंधान केंद्र की स्थापना किया। नवीकरण बिजली, नवीकरण बिजली तात्पर्य होता है जो परंपरागत रूप से बिजली का कोयला, पेट्रोल, पेट्रोलियम उत्पाद, ये सब प्राकृतिक गैस, जबकि पानी, जल विद्युत नवीकरण विद्युत के क्षेत्र में शामिल होता है। पानी से, सौर ऊर्जा से। चलिए, तो यहां पर यह प्रश्न का सेट समाप्त होता है विद्यार्थीगण मेरा। मैंने ये प्रयास किया कि हर प्रश्न का सरल शब्दों में, सरल से सरल शब्दों में हर प्रश्न और हर विकल्प का बेहतर से बेहतर तरीके से उसका एक्सप्लेनेशन उपलब्ध कराया जाए, ताकि आपको बेहतर तरीके से, सरलता से, आसानी से समझ में आए। क्या मैं इस उद्देश्य में सफल हुआ या ना हुआ, ये तो आप बताएंगे, क्योंकि मैंने अपने हिसाब से ये उम्मीद करके इस विश्वास के साथ कि मैं जो बतलाया आपको अच्छी तरह से वो समझ में आया होगा। और यदि आपको कहीं लगता है कि किसी प्रकार की कठिनाई है, कुछ शेष रह गया, तो कमेंट के माध्यम से आप अपना विचार जरूर देंगे। धन्यवाद।